सुरेंद्र मोहन पाठक, मौत का रास्ता, विमल तेईस, फर्स्ट एडिशन उन्नीस सौ बानवे। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि वर्टिकल बार, प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स हैं, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक, मौत का रास्ता, विमल तेईस। परोपकार की भावना के तहत विमल पहले एक पीड़ित लड़की की हमलावर बाह और फिर पूरे शहर का मुहाफिज तो बन गया था, लेकिन इसी भावना ने उसकी जिंदगी से ना सिर्फ उसकी जिंदगी का दुर्लभ ठहराव छीन लिया था, बल्कि उसे जिंदगी के एक ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया था जहां से हर रास्ता मौत की तरफ जाता था। पूर्वाभास। अपनी गर्भवती पत्नी नीलम के साथ विमल के दिल्ली चार महीने ही गुजरे होते हैं कि एक रोज गोल मार्केट पर स्थित उनके फ्लैट के एन ऊपर आठवीं मंजिल के फ्लैट में कुछ गुंडे स्वर्णलता नामक विधवा औरत के फ्लैट में घुसकर उसके साथ और उसकी सत्रह वर्षीय बेटी राधा के साथ मुंह काला करते हैं और फिर दोनों को मार डालते हैं। राधा की बड़ी बहन सुमन पर उस हादसे का ऐसा गहरा असर पड़ता है कि उसे तत्काल विलिंगडन अस्पताल ले जाया जाना पड़ता है, जहां की नीलम के अनुरोध पर विमल सुमन से मिलता है और उसकी शोचनीय दशा से पिघलकर विमल उन बलात्कारियों को उनकी करतूत की सजा देने का संकल्प करता है। बलात्कारियों की बाबत विमल को मालूम होता है कि वो पांच थे, जिनमें से एक कोई लंबा पतला स्मैकिया था, एक के दोनों हाथों में छह उंगलियां थी और उनमें से किसी एक गले में अल्लाह गुदी चांदी की ताबीज पहनता था।
फिर विमल तनवीर अहमद नाम के एक गैरकानूनी हथियार बेचने वाले से एफ चौदह मॉडल की एक जर्मन रिवाल्वर और उसको छुपाने में काम आने वाला एक लाल रंग का चमड़ा मढ़ा ब्रीफकेस खरीदता है। कई रातों की खाक छानने के बाद विमल को मजनू का टीला के एक तिब्बती ढाबे में टूटी ताबीज का मालिक हनीफ नाम का जेबकतरा गोविंद नाम के अपने दूसरे जेबकतरे दोस्त की संगत में मिलता है। वो दोनों को शूट कर देता है। तीसरा बलात्कारी मनसुखलाल उर्फ छंगू होता है, जो अपने कालू और जाफर नामक दो साथियों के साथ लोधी गार्डन में सोनिया शर्मा नाम की एक युवती से बलात्कार पर आमादा होता है तो विमल उनके सिर पर पहुंच जाता है और गोलियों से एक सोनिया शर्मा के पाव में लग जाती है, जिसकी वजह उसे फौरन अस्पताल पहुंचाया जाता है। विमल लोधी गार्डन से निकल रहा होता है तो उसका सामना सब इंस्पेक्टर अजीत लूथरा से हो जाता है, जो कि तफ्तीश के लिए तभी वहां पहुंचा होता है। संदेह की बिना पर वो विमल की जामा तलाशी लेता है, लेकिन उसके हाथ कुछ नहीं लगता। अगले रोज सोनिया शर्मा की तस्वीर के साथ अखबारों में उसका बयान छपता है, जिसमें उसने उस शख्स का हुलिया बयान किया होता है जिसने कि पिछली रात लोधी गार्डन में उसकी इज्जत बचाई थी। विमल के छक्के छूट जाते हैं। वो फौरन अस्पताल पहुंचता है, जहां वो सोनिया को सुमन वाले ही वार्डनुमा कमरे में भर्ती पाता है। सोनिया विमल के कहने पर उसकी बाबत अपना बयान बदलने के लिए तैयार हो जाती है। आश्वस्त विमल वहां से लौटा रहा होता है तो तभी पिछली रात वाला सब इंस्पेक्टर लूथरा वहां पहुंच जाता है। फिर लूथरा कनाट प्लेस स्थित गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन के ऑफिस में पहुंचता है, जहां कि विमल कश्मीरी विस्थापित अरविंद कौल के नाम से अकाउंट ऑफिसर की नौकरी कर रहा होता है। लूथरा उस पर साफ साफ इल्जाम लगाता है कि बलात्कारियों को शूट करने की दोनों वारदातों के लिए वो जिम्मेदार था और उसी ने सोनिया शर्मा को अपना बयान बदलने के लिए मनाया था। भीतर से बुरी तरह से आशंकित विमल प्रत्यक्षत उसे डांटकर भगा देता है। लूथरा रावत नामक अपने भरोसे के पुलसिए को विमल के फ्लैट की निगरानी पर लगा देता है, लेकिन विमल को उसकी तत्काल ही खबर लग जाती है।
मुबारक अली के प्रयत्नों से सुंदरलाल स्मैकिए के नाम से मशहूर चौथे बलात्कारी का पता लगता है, जिसका अड्डा पहाड़गंज में स्थित एक पिज्जा पार्लर बताया जाता है, जिसे कि चार्ली नामक एक आदमी चलाता होता है। अगले रोज के अखबार में दो चेन स्नैचरों को ओवरकोटधारी व्यक्ति द्वारा शूट कर दिए जाने की खबर छपती है। वारदात में क्योंकि एफ चौदह मॉडल की जर्मन रिपाल पर इस्तेमाल हुई होती है, इसलिए लूथरा उत्तनवी वारदात के लिए भी विमल पर शक करता है, लेकिन रावत खुद इस बात की तस्दीक करता है कि विमल उस वक्त मौकाए वारदात से मीलों दूर उसकी निगाहों के सामने था। लूथरा मायूस तो होता है, लेकिन विमल को फांसने की अपनी जिद नहीं छोड़ता। वो चंडीगढ़ से विमल और नीलम की बाबत रिपोर्ट मंगवाता है, लेकिन वो भी विमल के बयान की तस्दीक ही करती है। फिर लूथरा चंडीगढ़ पुलिस में अपने एक दोस्त सब इंस्पेक्टर प्यारा सिंह को और बारीकी से विमल की पड़ताल करने को कहता है। पांचवां बलात्कारी शफीक खबरी होता है, जो अपने साथियों के कत्ल की खबरों से आंदोलित सुंदरलाल स्मैकिए के पास पहुंचता है और उसे उसके मामा गुरबख्शलाल की शरण में जाने की राय देता है, जो कि दिल्ली अंडरवर्ल्ड का सुपर बॉस है। विमल चार्ली के पिज्जा पार्लर में चार्ली तक पहुंचता है तो पाता है कि वो और कोई नहीं राजनगर का वही पुराना डोप पैडलर था जिसने जग्गी और पीटर नाम के अपने दो साथियों के साथ नूरपुर समुद्र तट पर विमल पर हमला किया था, जिसकी वजह से विमल मरता मरता बचा था। विमल चार्ली को धमकाता है तो वो कबूल करता है कि उसका वो पार्लर स्मैक का ठिया था जो कि गुरबख्शलाल की प्रोटेक्शन में चलता था और सुंदरलाल स्मैकिया गुरबख्शलाल का सगा भांजा था। विमल उसे धमकाता है कि अगर शाम तक उसने उसे सुंदरलाल स्मैकिए का पता न बताया तो खुद उसकी खैर नहीं थी। विमल ऑफिस पहुंचता है तो वहां सब इंस्पेक्टर लूथरा को पहले से मौजूद पाता है। लूथरा बड़ी चालाकी से अपनी क्रैश हेलमेट पर विमल की उंगलियों के निशान लेने में कामयाब हो जाता है। वो निशान वो तिवारी नाम के पुलिस फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट को शिनाख्त के लिए सौंप देता है। शाम को विमल चार्ली के पास पहुंचता है तो बड़ी मुश्किल से चार्ली उसे सुंदरलाल स्मैकिए का पता बताने को तैयार होता है। उस रोज आधी रात को राजौरी गार्डन के इलाके में एक वारदात होती है, जिसमें एक ओवरकोटधारी एक चलती बस में ऐसे चार आदमियों को शूट कर देता है, जो कि बस में सवार एक नई ब्याही दुल्हन की इज्जत लूटने पर आमादा थे। लूथरा उस वारदात का शक भी विमल पर करता है, लेकिन जब वो दौड़ा हुआ गोल मार्केट पहुंचता है तो वो विमल को अपने फ्लैट में मौजूद पाता है।
अगली रात को विमल एक सिख नौजवान का बहुरूप धारण करता है, अपनी बालकनी से पाइप के सहारे आठवीं मंजिल पर सुमन के फ्लैट की बालकनी में पहुँचता है और यूँ रावत की निगाहों में आए बिना आठवीं मंजिल से सीधा ग्राउंड फ्लोर पर जाता है। वो चार्ली के पिज्जा पार्लर में पहुँचता है, जहाँ सुंदरलाल स्मैकिया और शफीक खबरी मौजूद होते हैं और जहाँ वो तभी चार्ली से 50-50 ग्राम की दो पुड़िया हासिल करके हटे होते हैं। विमल उन्हें नोटों की झलक दिखाकर एक अंधेरी गली में ले आता है, जहाँ की इससे पहले कि वो दोनों उसे लूट पाते वो उन दोनों को शूट कर देता है। नतीजतन सुंदरलाल तो वहाँ मर जाता है, लेकिन शफीक खबरी सिर्फ घायल होता है और वहाँ भाग निकलने में कामयाब हो जाता है। वहीं मोहन वाफना नाम का एक फ्रीलांस फोटोग्राफर अपने घर की बालकनी से वो तमाम नज़ारा करता है और एक स्पेशल कैमरे से ऐन वारदात के वक्त की तस्वीरें खींच लेता है। लूथरा को कंट्रोल रूम से उस वारदात की खबर लगती तो वो जिद का मारा फिर गोल मार्केट विमल की टो में पहुँच जाता है। अपना बहुरूप सुमन की बालकनी में ही फेंक कर बड़ी कठिनाई से विमल अपने फ्लैट में पहुँचता है और फ्लैट की निरंतर बजती घंटी के जवाब में उसका मुख्य द्वार खोलता है। विमल को फ्लैट में मौजूद पाकर लूथरा बुरी तरह खिसियाता है, लेकिन उसकी पैनी निगाहें कुछ ऐसी बातें भी नोट करती है जो उसका संदेह को बल देती है। उधर विमल पाइप के सहारे फिर सुमन के फ्लैट की बालकनी में पहुँचता है तो यह देखकर सन्न रह जाता है कि अपने बहुरूप का जो साजो सामान उसने वहाँ छोड़ा था वो सबका सब वहाँ से गायब था। उसी रात 11 बजे ओवर को ढारी की कार्यप्रणाली की छाप लिए एक वारदात इंडिया गेट पर भी होती है, जिसमें दो पुलिसिए ही बलात्कार की कोशिश कर रहे होते हैं, जबकि उन्हें शूट कर दिया जाता है। गुरबख्शलाल को अपने भांजे के कत्ल की खबर अपने लेफ्टिनेंट कुशवाहा से तब लगती है जब वो अपने मिंटो रोड वाले फ्लैट में अपनी लोटस क्लब की हसीन तरीन बारमेड मोनिका को अपने पहलू में दबोचे सोया पड़ा होता है। वो ए एस आई सहजपाल को उसके घर पर फोन करके कहता है कि जो कोई भी केस की तफ्तीश कर रहा था वो उसे उसके नाम की खबर करे और अगर कोई आदमी शक के घेरे में हो या कोई गिरफ्तारी हो तो वो उसकी भी खबर उसे करे। अगले रोज के अखबार में मोहन वाफना के बयान से साथ विमल के सिख बहुरूप वाली तस्वीर छपती है और साथ में ये संभावना भी छपती है कि जरूर वो पुलिस से नाउम्मीद हो चुके भुक्तभोगियों की कोई पूरी जमात थी जो वो वारदातें कर रही थी और उनकी पहचान लंबे ओवरकोट और एफ चौदह मार्का दस फायर करने वाली जर्मन रिवाल्वर थी।
वो बात पढ़कर विमल को तेलीवाड़े वाले तनवीर अहमद की याद आती है, जिसके पास वैसी रिवाल्वरों का जोड़ा था लेकिन जिसमें से विमल ने एक ही खरीदी थी। विमल तनवीर अहमद से मिलता है तो वो वह उसे बताता है कि उसने दूसरी रिवाल्वर पिपलोनिया नाम के किसी आदमी को बेची थी। वो विमल की मोटे तौर पर पिपलोनिया का हुलिया भी बताता है। रावत लूथरा को बताता है कि विमल को साफ साफ खबर लग चुकी थी कि उसकी निगरानी की जा रही थी। नतीजतन लूथरा विमल की निगरानी बंद करवा देता है। फिर वो फोटोग्राफर मोहन वाफना के पास पहुंचता है और उससे सिख के क्लोजअप के दस गुणा बारह के चार प्रिंट हासिल करता है। उन तस्वीरों को लेकर वो योग कुमार नाम एक आर्टिस्ट के पास पहुंचता है और उससे कहता है कि वो सिख की तस्वीर को यूं रिटच करे कि तस्वीर पर से दाढ़ी, चश्मा, पगड़ी हट जाए और आंखों की पुतलियां नीली से काली हो जाएं। लूथरा वापस थाने पहुंचता है तो थानाध्यक्ष रतन सिंह उसे बताता है कि उसे शहर में हो रही ओवरकोट धारियों की वारदातों के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर नियुक्त किया जा रहा था और उसके पास लेखराज मुंद्रा नामक नॉन स्मगलर का जो केस था वो उससे वापस लेकर सहजपाल को दिया जा रहा था। सहजपाल जो कि चोरी छिपे वो वार्तालाप सुन रहा होता है, तत्काल लूथरा नई नियुक्ति की बाबत गुरबख्शलाल को खबर कर देता है। लाल बिना अपना नाम बताए फोन पर लूथरा को सुंदरलाल के कातिल का नाम पता बताने के बदले में बीस हजार रुपये इनाम की पेशकश करता है। लूथरा अस्पताल में शफीक खबरी से मिलता है, जिससे उसे मालूम होता है कि उसके पास से बरामद स्मैक उसे चार्ली ने दी थी। नतीजतन वो चार्ली के पिज्जा पार्लर पर रेड का इंतजामा करता है। चार्ली गुलाल के हुजूर में पेश होता है तो बात से साफ मुकर जाता है कि सुंदरलाल और शफीक को उसने दी थी। वो कातिल सिख की बाबत किसी जानकारी से भी अनभिज्ञता प्रकट करता है। फिर वो गुरबख्शलाल को अपना फैसला सुनाता है कि वो ड्रग्स के धंधे से हाथ खींच रहा था, इसलिए अब उसे गुरबख्शलाल की प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं थी। गुरबख्शलाल माम बहन की गालियां देकर उसे वहां से निकालता है। विमल विलिंगडन पहुंचता है तो उसे मालूम होता है कि सुमन वर्मा की अस्पताल से छुट्टी हो चुकी थी।
चार्ली गुरबख्शलाल से मिलकर वापस लौटता है तो पाता है कि उसके पिज्जा पार्लर पर रेड पड़ी हुई थी। वो रेड के पीछे गुरबख्शलाल का हाथ समझकर फोन पर उससे गिला करता है तो उसे और गालियां पड़ती हैं और उसे फिर धमकी मिलती है कि अगर उसने अपना सुर न बदला तो उसी रात को इसका अंजाम उसके सामने आ जाने वाला था। अब चार्ली को विमल में ही पनाह दिखाई देती है। लूथरा आर्टिस्ट योग कुमार से मिलता है, ते रिटच करके तैयार हुई सिख की तस्वीर देखकर बहुत मायूस होता है, क्योंकि यूं बनी क्लीन शेव्ड सूरत कॉल से मिलती कतई नहीं मालूम होती थी। तब आर्टिस्ट उसे सुझाता है कि जिस शख्स पर उसे तस्वीर वाला सिख होने का शक था, अगर वो उसे उस शख्स की तस्वीर मुहैया करा पाता तो उस पर दाढ़ी, पगड़ी, चश्मा वगैरह बनाने पर अगर वो अखबार में छपी सिख की तस्वीर जैसी लगने लगती थी तो यूं भी लूथरा का काम बन सकता था। विमल चार्ली के पिज्जा पार्लर पर पहुंचता है तो चार्ली विमल को गुरबख्शलाल की धमकी की बाबत बताता है और विमल से फरियाद करता है कि वो उसे गुरबख्शलाल के कहर से बचाए। बदले में विमल उससे गुरबख्शलाल के ड्रग्स के और ठियों की जानकारी मांगता है, जो कि चार्ली मरता क्या न करता के अंदाज से उसे देता है। विमल घर पहुंचता है तो वो लूथरा को ड्राइंग रूम में नीलम के साथ बतियाते पाता है। वो नीलम को ये पट्टी पढ़ा भी चुका होता है कि उसका पति ओवरकोट ब्रिगेड का सक्रिय सदस्य था। अपनी बात को बल देने के लिए वो कई सबूत पेश करता है, जिनमें से एक सबूत यह भी होता है कि विमल के ओवरकोट पर खून की बारीक फुहार पड़ी हो सकती है। विमल ओवरकोट दिखाने से इनकार करता है तो भड़की हुई नीलम लूथरा को खुद ओवरकोट दिखाने की पेशकश करती है, लेकिन ओवरकोट फ्लैट से बरामद नहीं होता। एन उसी घड़ी ओवरकोट के साथ सुमन वहां पहुंचती है और दावा करती है कि पिछली रात विमल उसके बेडरूम में उसके साथ था और वो ओवरकोट भूल से वहां छोड़ आया था। लूथरा यह सुनकर भौचक्का रह जाता है कि एक कुंवारी लड़की एक शादीशुदा मर्द से अपना अफेयर कबूल कर रही थी। वो सुमन को उसके बयान से हिलाने की हरचंद कोशिश करता है, लेकिन सुमन टस से मस होकर नहीं देती। लूथरा को पिटासा मुंह लेकर वहां से लौट जाना पड़ता है।
बाद में विमल नीलम को बहुत मुश्किल से समझा पाता है कि सुमन ने उसे गिरफ्तारी से बचाने के लिए ये सफ़ेद झूठ बोला था कि उसका विमल से अफेयर था। नीलम उसकी बात पर यकीन कर लेती है, लेकिन यूँ फिर ये भी स्थापित हो जाता है कि विमल के रातों के कारनामों की बाबत लूथरा जो कुछ भी कहकर गया था, ऐन सच कहकर गया था। तब विमल को ये कबूल करना पड़ता है कि उसने सुमन की माँ बहन के बलात्कारियों को खोज खोज कर मारा था। विमल बड़ी कठिनाई से उसे हालात को जैसे का तैसे कबूल कर लेने के लिए राजी करता है। नीलम को समझा बुझा चुकने के बाद विमल ऊपर सुमन के पास पहुँचता है तो उसे मालूम होता है कि सुमन को शुरू से मालूम था कि उसको हासिल हुई हमलावर बाह और कोई मालूम था कि उसको हासिल हुई हमलावर बाह और कोई नहीं खुद विमल था क्योंकि अस्पताल में उसने विमल का सोनिया से हुआ वार्तालाप साफ साफ सुना था। तब विमल भी उसे बताता है कि वो नीलम को हकीकत बता चुका था और अब नीलम के मन में सुमन के लिए कोई मैल नहीं था। लूथरा शाम को थाने पहुँचता है तो सहजपाल उसे कौल की फाइल का मुआयना करते हुए देखता है, जिसे कि वो सहजपाल की आँखों के सामने अपनी मेज की दराज में रखकर और दराज को ताला लगाकर वहाँ से रुखसत होता है। सहजपाल उसकी गैरहाजिरी में दराज का ताला अपनी चाबी से खोलकर फाइल निकाल लेता है और यूँ फाइल पढ़कर उसे अरविंद कौल नाम के सफेदपोश बाबू की खबर लगती है, जिस पर कि लूथरा को गुरबख्शलाल के स्मैकिए भांजे के कत्ल का शक होता है। सहजपाल फाइल वापस रख ही रहा होता है कि रावत वहां पहुंच जाता है, लेकिन उसकी करतूत रावत की निगाह में आने से बच जाती है। अलबत्ता लूथरा की सीट पर पहुंचा होने के लिए रावत उसे फिर भी टोकता है। अपनी नई जानकारी के साथ सहजपाल खुद लोटस क्लब पहुंचता है, जहां कुशवाहा उसे गुरबख्शलाल के हुजूर तब पेश करता है जबकि उसके पास ढक्कन, लट और जैदी नामक तीन दादा पहले से बैठे होते हैं। सहजपाले गुरबख्शलाल को अरविंद कौल की बाबत पूरी जानकारी देता है और तब कौल के सिर पर गुरबख्शलाल पचास हजार रुपए के इनाम की घोषणा करता है और ढक्कन वो काम अपने हाथ में लेता है। उसी रात को चर्ली का पिज्जा पार्लर तबाह करने की नीयत से गुरबख्शलाल के गुंडे भीमा नाम के एक मवाली की रहनुमाई में वहां पहुंचते हैं, लेकिन वहां पहले से मौजूद मुबारक अली और उसके आदमियों के हाथों बुरी तरह से पिटकर वापस लौटते हैं। गुरबख्शलाल तक वो खबर पहुंचती है तो वो भौचक्का रह जाता है। तब ये फैसला होता है कि पहले पता किया जाए कि वो नए दादा लोग जो अपने आप को धोबी कहते थे कौन थे, उनकी ताकत कितनी थी और उन्हें किसकी शय हासिल थी।
लूथरा राशनिंग ऑफिस के रिकॉर्ड से विमल की तस्वीर निकलवाता है। मोहन वाफना से उसके चार बड़े बड़े एनलार्जमेंट बनवाता है और उन्हें ले जाकर आर्टिस्ट योग कुमार को सौंप देता है, जिसने की स्टेप वाइज ट्रांसफॉर्मेशन से उस तस्वीर को सिख की तस्वीर बनाना होता है। चार्ली अपने पिज्जा पार्लर जैसे स्मैक के तीन अड्डे मुबारक अली को बताता है। मुबारक अली अपने आदमियों के साथ तीनों जगह पहुंचता है और उन्हें वो अड्डे चलाए रखने से होने वाले बुरे अंजाम की चेतावनी देता है, लेकिन कहीं भी उसकी चेतावनी को गंभीरता से नहीं लिया जाता। लूथरा थाने पहुंचता है तो उसे अपने दराज का ताला खुला मिलता है, भीतर कॉल वाली फाइल उल्टी पड़ी मिलती है और रावत से उसे मालूम होता है कि पिछली रात उसकी गैरहाजिरी में सहजपाल उसकी सीट पर मंडरा रहा था। लूथरा फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट तिवारी के जरिए इस बात की तस्दीक करता है कि फाइल पर सहजपाल की उंगलियों के निशान थे। ढक्कन अरविंद कौल की जांच पड़ताल करता है तो पाता है कि वो ऐन वही था जो कि वो दिखाई देता था। शरीफ शहरी, सफेदपोश बाबू। ढक्कन को पचास हजार रुपए कमाने का अपना सपना टूटता लगता है, लेकिन मोनिका जिस पर कि वो दिलोजान से फिदा होता है, उसे ऐसी पट्टी पड़ती है कि वो कौल का कत्ल करने का फैसला कर लेता है, भले ही वो सुदंदलाल का कातिल हो। अगले रोज गुरबख्शलाल को अपने तीन ठियों पर धोबियों द्वारा छोड़ी गई चेतावनी की खबर लगती है। कुशवाहा उसे बताता है कि उनमें दिल्ली का कोई दादा नहीं था। फिर ये फैसला होता है कि अगर धोबियों की कोई मुकम्मल जानकारी रखता हो सकता था तो वो चार्ली था। गुरबख्शलाल चार्ली को पकड़ मंगवाने का आदेश जारी करता है। दूसरा आदेश वो उन तीनों ठियों की प्रोटेक्शन का देता है जिन पर की धोबियों की धमकी की तलवार लटक रही थी। उसी शाम को विमल अपने बॉस शुक्ला के घर क्रिसमस ईव की पार्टी मनाने पहुंचता है। वहां शुक्ला उसका परिचय अपने दो मित्रों से कराता है, जिनमें से एक उसका बचपन का शिवनारायण था और दूसरा पत्रकार जगत नारायण का। वहां सहसा ही ओवरकोट पहनने वाले खबरदार शहरियों को चर्चा शुरू हो जाती है, जिसमें शिवनारायण खबरदार शहरियों के कारनामों की बड़ी जोरदार हिमायत करता है और यूं वहां इस बाबत जोरों से बहस होने लगती है।
फिर उस लंबे बहस मुसाबे को मेजबान शुक्ला आकर बंद कराता है और फिर पार्टी आगे चलती है। रात दस बजे बीवी बीमार है का बहाना लगाकर विमल शुक्ला के घर से रुखसत होता है। वो नीम अंधेरे में अपने खाली हाथ अपने ओवरकोट की जेबों में धनसाए किसी वाहन की तलाश में तन्हा रास्ते पर चला जा रहा होता है, जबकि यहाँ तक की कहानी आपने जहाज का पंछी में पढ़ी। एकाएक ढक्कन और उसके चार साथी उस पर आक्रमण कर देते हैं। निहत्था विमल चार आदमियों को मार गिराता है, लेकिन ढक्कन भाग निकलने में कामयाब हो जाता है। लड़ाई में टूटी बोतल से विमल का गाल कट जाता है, जिसे कि करीब ही रहने वाला रतौंधी का शिकार पुजारी नाम का एक उम्रदराज व्यक्ति देख लेता है। सब इंस्पेक्टर लूथरा मौका वारदात पर पहुंचकर तफ्तीश करता है और फिर पुजारी को घायल नौजवान की पुलिस रिकॉर्ड में उपलब्ध तस्वीरों के जरिए शिनाख्त करने के लिए अगले रोज मंदिर मार्ग थाने पहुंचने के लिए कहता है। अगले रोज सुबह विमल डॉक्टर मजूमदार से अपने गाल की ड्रेसिंग कराकर लौटता है तो उसे लूथरा मिल जाता है, जो कि खास ये ही देखने आया होता है कि विमल के गाल पर जख्म का निशान था या नहीं। वो विमल के गाल पर वो निशान देखता है तो उसका विमल पर शक और मजबूत हो जाता है। उसी रोज मुबारक अली और उसके धोबी गुरबख्शलाल के स्मैक के दो ठिये बर्बाद कर देते हैं और तीसरे ठिये को इसलिए सलामत छोड़ देते हैं क्योंकि उसका मालिक ड्रग्स के धंधे से किनारा कर लेने का वादा करता है। लूथरा आर्टिस्ट योग कुमार से स्टेपवाइज ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए विमल की क्लीन शेव्ड से सरदार बनी तस्वीरें हासिल करता है तो पाता है तब विमल की तस्वीर एन उस सिख से मिलने लगी थी जिसने पहाड़गंज के इलाके में सुंदरलाल स्मैकिए का खून किया था और शफीक खबरी को घायल किया था। लूथरा आरामबाग सहजपाल के घर पहुंचता है, जहां वो उसकी बीवी विद्या की मौजूदगी में सहजपाल पर हाथ उठाता है। उसके कहने पर जब सहजपाल विद्या को पड़ोस में भेज देता है तो लूथरा उस पर इल्जाम लगाता है कि सहजपाल ने उसकी गैरहाजिरी में उसके दराज का ताला खोलकर विमल वाली फाइल का मुआयना किया था। थोड़ी हिलोजत बाद सहजपाल वो बात कबूल कर लेता है और लूथरा को बताता है कि विमल उर्फ अरविंद कौल की बाबत तमाम जानकारी वो गुरबख्शलाल को पहुंचा भी चुका था और गुरबख्शलाल उस बाबू का काम तमाम करने का काम ढक्कन को सौंप भी चुका था।
विमल को मुबारक अली के माध्यम से पिपलोनिया का मॉडल टाउन का पता मालूम होता है। वो वहां पहुंचता है तो कोठी को ताला लगा पाता है। आस पड़ोस से पूछताछ करने पर उसे मालूम होता है कि पिपलोनिया कॉलेज का प्रोफेसर था, लेकिन तब नौकरी छोड़ चुका था क्योंकि उसकी बीवी, नौजवान बेटा और कॉलेज की छात्रा बेटी तीनों क्रमश कैंसर, ड्रग्स और बलात्कार की बलि चढ़ चुके थे। विमल घर लौटता है तो तभी लूथरा वहां आ धमकता है। वो विमल को आर्टिस्ट योग कुमार की कारीगरी से बनी विमल की तस्वीरें दिखाता है और फिर इस बात पर जोर देता है कि तस्वीर वाला सिख नौजवान विमल ही था। भीतर से आशंकित विमल प्रत्यक्षत उसकी उस नई खोज को भी हंसी में उड़ा देता है। फिर लूथरा विमल को बताता है कि अंडरवर्ल्ड बॉस गुरबख्शलाल को इस बात की खबर लग चुकी थी कि उसके स्मैकिए भांजे का कातिल अरविंद कौल था और वो अपने डक्कन नाम के एक आदमी को उसके कत्ल का हुक्म दे भी चुका था। रात को विमल मुबारक अली के साथ फिर मॉडल टाउन पहुंचता है। वहां वो पिपलोनिया की सूरत नहीं देख पाते, इसलिए उसका पीछा करते हुए वो और मुबारक अली कनाट प्लेस पहुंचते हैं, जहां की अंडरग्राउंड पार्किंग में किसी करिश्मासाज तरीके से पिपलोनिया गायब हो जाता है। चार्ली आधी रात को अपनी कोठी पर पहुंचता है तो वहां गुरबख्शलाल के चार आदमियों को अपना इंतजार करता पाता है, जो कि चार्ली को जबरन गुरबख्शलाल के पास ले जाने के लिए वहां आए हुए थे, लेकिन तभी धोबी भी वहां पहुंच जाते हैं और गुरबख्शलाल के आदमियों को मारकर भगा देते हैं। रात को विमल के फ्लैट में उसके कत्ल के इरादे से वीर बहादुर नाम का एक पेशेवर हत्यारा घुसता है, लेकिन विमल उसे पकड़ लेता है और उसने कुबुलवा लेता है कि वो बाराटी के बजरंगलाल नामक आदमी के भेजे उसका कत्ल करने आया था। विमल वीर बहादुर को आठवीं मंजिल से नीचे गिर जाने देता है और स्वयं बाराटूटी बजरंगलाल के ठी पर पहुंचता है। वहां वो बजरंगलाल को अपने काबू में करता है और उससे कुबुलवाता है कि दरअसल उसके कत्ल का सामान ढक्कन के कहने पर किया था जो कि उसका दोस्त था। विमल उससे ढक्कन के घर का पता पूछता है और फिर उसे शूट कर देता है। अगली सुबह लूथरा को सब इंस्पेक्टर प्यारा सिंह की चंडीगढ़ से आई रिपोर्ट मिलती है, जिसमें कि सोहल का जिक्र होता है। सोहल नाम पढ़ते ही वो थाने के रिकॉर्ड में उपलब्ध मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सोहल की फाइल में निकालता है। ये देखकर उसे बड़ी मायूसी होती है कि रिकॉर्ड में उपलब्ध सोहल की तस्वीर से कौल की सूरत नहीं मिलती, लेकिन वो फिर भी फाइल का पीछा नहीं छोड़ता और उसके अध्ययन में जुट जाता है।
मुबारक अली चार्ली से जबरन कुबुलवाता है कि गुरबख्शलाल का ड्रग्स का सामान दिल्ली कैसे पहुँचता है। फिर वो ड्रग्स की ऐसी एक खेप पकड़कर नष्ट कर देता है और उसको ढोने में लगे तीन लोगों को मौत के घाट उतार देता है। लूथरा फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट तिवारी के पास पहुँचता है और उससे अनुरोध करता है कि वो उसकी हेलमेट पर से उठाए गए कॉल के उंगलियों के निशानों का इश्तिहारी मुजरिम सोहल के निशानों से मिलान करे। तिवारी ऐसा करता है तो पाता है कि निशान नहीं मिलते थे। विमल को ऑफिस में सुमन का फोन आता है कि नीलम की तबीयत एकाएक बहुत खराब हो गई थी। वो फौरन गोल मार्केट पहुँचता है और नीलम की डॉक्टर मिसेस कुलकर्णी और सुमन के साथ नीलम को महाजन नर्सिंग होम पहुंचाता है, जहां की उपचार के बाद नीलम की तबीयत सुधरती है। लूथरा उस घड़ी गोल मार्केट पहुंचता है, जबकि नीलम की एम्बुलेंस वहां से रवाना हो रही होती है। वो उस मौके का फायदा उठाता है और विमल के फ्लैट की तलाशी लेने की नीयत से फ्लैट के भीतर घुस जाता है। वहां की तलाशी में उसके हाथ पेस्टनजी नौशरवानजी घड़ीवाला का ड्राइविंग लाइसेंस और वैसी ही कई और चीजें लगती हैं, जो कि साबित करती हैं कि विमल कोई साधारण सफेदपोश बाबू नहीं हो सकता था। लूथरा वहां से निकलता है और बड़ी तिकड़म से मालूम कर लेता है कि नीलम को कौन से नर्सिंग होम में ले जाया गया था। वो रावत को नर्सिंग होम की निगरानी पर लगा देता है। गुरबख्शलाल को कुशवाहा से 40 लाख की हेरोइन लुटने की और उसके मुहाफिज अपने तीन आदमियों के कत्ल की खबर लगती है। तब गुरबख्शलाल चार्ली से मुलाकात के लिए खुद चार्ली के पास पहाड़गंज जाने का फैसला करता है। विमल अपने फ्रेंच कट दाढ़ी वाले मेकअप में गुरबख्शलाल के हेडक्वार्टर लोटस क्लब पहुंचता है, जहां की उसकी मुलाकात क्लब की हसीन तरीन बारमेड मोनिका से होती है, जो कि विमल को देखते ही उस पर मर मिटती है। विमल भी उसे बढ़ावा देता है और मोनिका की मदद से क्लब से बाहर अपनी कार में ढक्कन से मुलाकात करता है। वो ढक्कन को क्लब से दूर ले जाता है और गुरबख्शलाल के निज़ाम की बाबत उससे काफी सवाल करता है। यूं उसे ये मालूम होता है कि किसी अनजान आदमी का गुरबख्शलाल तक पहुंचना नामुमकिन था, लेकिन उसके दाएं हाथ कुशवाहा तक पहुंचा जा सकता था। वांछित जानकारी हासिल हो जाने के बाद विमल ढक्कन को शूट कर देता है।
चार बॉडीगार्डों के साथ गुरबख्शलाल को कुशवाहा चार्ली के पिज्जा पार्लर में ले जाता है, जहां उनकी चार्ली से मुलाकात होती है। वहां गुरबख्शलाल ऐसा माहौल बनाता है कि दोनों में शराब के दौर चलने लगते हैं। नशे में चार्ली सोहल और धोबियों की बाबत सब कुछ बक देता है। गुरबख्शलाल ये जानकर सन्नाटे में आ जाता है कि वो सफेदपोश बाबू अरविंद कौल मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल था और वो गुरबख्शलाल के ड्रग्स के धंधे का खात्मा करने को दृढ़ प्रतिज्ञ था। गुरबख्शलाल चार्ली से उसकी सोहल से मीटिंग कराने को कहता है, जिसके लिए नशे से थर्राया चार्ली पुरजोर हामी भी देता है। फिर गुरबख्शलाल कुशवाहा को आदेश देता है कि वो कौल को तत्काल परलोक भेजने का इंतजाम करे, भले ही वो उसके भांजे का कातिल न हो। रात को विमल फिर मॉडल टाउन पहुंचता है और फिर पिछली बार की तरह ही पिपलोनिया का पीछा करता कनाट प्लेस की अंडरग्राउंड पार्किंग में पहुंचता है। उस रोज उसकी समझ में आ जाता है कि पिछली बार कैसे पिपलोनिया वहां से गायब हो गया था। वो पिपलोनिया को सिर पर हैट, आंखों पर काला चश्मा और चेहरे पर नकली मूछ लगाता देखता है और कार तब्दील करता देखता है। वो पिपलोनिया के पीछे लगा रहता है। मुबारक अली वली नामक अपने दो साथियों के साथ गुरबख्शलाल के अशोक विहार में स्थित रेस्टोरेंट शहंशाह पहुंचता है और ऐसे हालात पैदा कर देता है कि लोग वहां जाने से कतराने लगते। चार्ली नशे से उबरता है तो गुरबख्शलाल को सोहल की बाबत सब कुछ बता देने की अपनी मूर्खता पर पछताने लगता है। फिर वो किसी प्रकार धोबियों तक ये खबर पहुंचाने में कामयाब हो जाता है कि सोहल की जान को खतरा था। पिपलोनिया मॉडल टाउन अपने घर पहुंच जाता है तो विमल भी उसके पीछे पीछे वहीं पहुंच जाता है। तब उसे मालूम होता है कि पिपलोनिया और कोई नहीं, उसके बॉस शुक्ला का बचपन का दोस्त शिवनारायण था। तब विमल उस पर इल्जाम लगाता है कि वो ही खबरवार शहरी नंबर था। थोड़ी हील हुज्जत के बाद पिपलोनिया वो बात कबूल कर लेता है और ये भी कबूल कर लेता है कि उसने रात रात विचर कर शहर के कई गुंडे बदमाशों और बलात्कारियों को मौत के घाट उतारा था। विमल उसे भविष्य में अपने इरादों से बाज आने को कहता है, लेकिन पिपलोनिया नहीं मानता और कहता है कि जिन लोगों की वजह से उसका परिवार तबाह हुआ था उसने उन सबको मारकर मरने की ठानी हुई थी। विमल उसे गिरफ्तार करवा देने की धमकी देता है, लेकिन वो उससे भी विचलित नहीं होता और विमल को अपने घर से निकल जाने का आदेश देता है।
रात को विमल गोल मार्केट पहुंचता है, जहां की कुशवाहा के भेजे दर्जन भर आदमी उसकी घात में बैठे होते हैं। ऐन मौके पर वहां मुबारक अली अपने धोबियों के साथ पहुंच जाता है और विमल मरने से बाल बाल बचता है। दो मिनट तक दोनों तरफ से खूब गोलीबारी होती है। फिर मुबारक अली विमल को साथ लेकर वहां से भाग निकलता है। वो रात विमल नर्सिंग होम में अपनी बीवी के करीब काटता है। गुरबख्शलाल लूथरा को बताता है कि अरविंद कौल वास्तव में मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल था और उसे ऑफर करता है कि अगर वो उसे सोहल साबित करके सजा दिला सके तो वो उसे छह लाख रुपया इनाम देगा, जो कि इनाम की सरकारी रकम से दुगुनी रकम थी। उसी रात गुरबख्शलाल के पास विमल का फोन आता है, जिसमें वो गुरबख्शलाल को मार डालने की धमकी देता है। तब गुरबख्शलाल महसूस करता है कि अब सोहल से निपटना उसके अकेले के बस का काम नहीं रहा था। अब सोहल को दिल्ली के मुकम्मल अंडरवर्ल्ड की ताकत दिखाना जरूरी हो गया था। वो कुशवाहा को आदेश देता है कि वो अगले रोज दादा लोगों की पूरी बिरादरी की मीटिंग बुलवाने का इंतजाम करें। अगले रोज सुबह विमल अली मोहम्मद और वली मोहम्मद के साथ न्यू राजेंद्र नगर पहुंचता है, जहां की कुशवाहा का आवास था। वहां बहुत चालाकी से कुशवाहा के आदमियों को झांसा देकर वो कुशवाहा को अपने काबू में करता है और गुरबख्शलाल तक पहुंचने के लिए उसे अपनी तरफ करने की कोशिश करता है, लेकिन कुशवाहा अपनी जान की परवाह किए बिना उसकी ऐसी कोई मदद करने से साफ इनकार कर देता है और कहता है कि वो गद्दार आदमी नहीं। विमल को बहुत मायूसी होती है। फिर वो कुशवाहा के माध्यम से फोन पर लेखूमल झामनानी से बात करता है, जो कि बकौल कुशवाहा वास्तव में तो गुरबख्शलाल से डरता था, लेकिन मन ही मन उसके सिंहासन पर काबिज होने के ख्वाब देखता था। विमल झामनानी को अपना असली परिचय देता है और उससे पूछता है कि अगर उसके रास्ते के कांटे गुरबख्शाल को वो उखाड़ फेंके तो क्या वो ड्रग्स के धंधे से हमेशा के लिए किनारा कर लेने का वादा करता था। झामनानी वो पेशकश कबूल कर लेता है। विमल के रुखसत हो जाने के बाद कुशवाहा तत्काल अपने बॉस के पास पहुंचता है और उसे खबर करता है कि झामनानी ने उसके खिलाफ क्या जहर उगला था। वो गुरबख्शलाल को ये भी बताता है कि क्योंकि उसने झामनानी और सोहल का डायलॉग टेप कर लिया हुआ था, इसलिए झामनानी आसानी से अपने कथन से नहीं मुकर सकता था। गुरबख्शलाल उस बात से खुश हो जाता है।
फिर कुशवाहा उसे सुझाता है कि कौल को, जिसे कि ढक्कन के नाम तक की खबर नहीं थी, जरूर ये बात सहजपाल के जरिए मालूम हुई थी कि ढक्कन को कौल के कत्ल के लिए नियुक्त किया गया था। तब गुरबख्शलाल सहजपाल को खत्म कर दिए जाने का आदेश देता है। अगले रोज लट्टू चार्ली के ऑफिस में उसका खून कर देता है और चुपचाप वहां से खिसक जाता है। विमल अली के साथ गोल मार्केट अपने फ्लैट में पहुंचता है, वो वहां लूथरा भी पहुंच जाता है। इस बार लूथरा बड़े सब्र और बड़ी बारीकी के साथ सबूत दर सबूत पेश करता हुआ ये साबित करके दिखाता है कि वो अरविंद कौल नहीं सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल था। जो सबसे बड़ा सबूत वो विमल के खिलाफ वो पेश करता है, वो ये होता है कि उसकी उंगलियों के निशान सोहल की उंगलियों के निशानों से मिलते थे। विमल बेहद चिंतित हो उठता। उसे बंबई में दोस्त बने सीबीआई के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के उच्चाधिकारी का आश्वासन था कि दिल्ली पुलिस के रिकॉर्ड से सोहल की उंगलियों के निशान गायब किए जा चुके थे। लेकिन अब लग रहा था कि वास्तव में ऐसा नहीं हुआ था क्योंकि लूथरा तो उसे सोहल के पुलिस रिकॉर्ड का ओरिजिनल चार्ट दिखा रहा था जिस पर बने उंगलियों के निशान उसके निशानों से मिलते थे। आखिर में लूथरा अपनी जुबान बंद रखने की एवज में विमल से 20 लाख रुपए की मांग करता है, जिसके बदले में वो विमल की उसकी फाइल सौंप देने की पेशकश करता। इस काम के लिए लूथरा उसे अगली सुबह तक का वक्त देता है और ये भी जता देता है कि अगर विमल ने गायब हो जाने की कोशिश की तो उसकी बीमार बीवी, जो कि वो जानता था कि बहुत खस्ता हालत में महाजन नर्सिंग होम में भर्ती थी, की खैर नहीं थी। सहजपाल निशा नाम की कालगर्ल के डिफेंस कॉलोनी में स्थित आवास पर उसके साथ रंगरेलियां मनाकर जब वहां से बाहर निकल रहा होता है तो लट्टू एक कार में से उसे गोलियों से भून देता है। संयोगवश वो नजारा निशा का मनोज नामक भाई न केवल देख लेता है बल्कि वो हत्यारे को भी पहचान लेता है। विमल योगेश पांडे के पास पहुंचता है और उसे लूथरा से मिली धमकी की बाबत बताता है। पांडे को यकीन नहीं आता कि सोहल की उंगलियों के निशान रिकॉर्ड में बदलने के मामले में उसके अत्यंत विश्वासपात्र आदमी ने उसे धोखा दिया था। सबसे पहले वो इसी बात की तस्दीक करने को कहता है कि ऐसा कोई धोखा उसके साथ हुआ था। वो विमल की उंगलियों के निशानों का नमूना उससे हासिल करता है और उसे शाम को लौट के आने को कहकर रुखसत कर देता है।
साउथ एक्सटेंशन में स्थित गुरबख्शलाल के डलहौजी बार में दिल्ली के टॉप के दादाओं की मीटिंग होती है। उसमें शामिल होते हैं अपने अपने लेफ्टिनेंटों के साथ साथ गुरबख्शलाल लेखुमल झामनानी, सलीम खान, पवित्र सिंह, भोगीलाल और माता प्रसाद ब्रजवासी। वहां गुरबख्शलाल बड़ी संजीदगी से सोहल की सूरत में दिल्ली के अंडरवर्ल्ड पर मंडराते खतरे से सबको आगाह करता है और कहता है कि बाहर से आया कोई दादा उन लोगों पर, उन लोगों की बादशाहत पर हावी नहीं हो जाना चाहिए था और ऐसा आपसी इत्तफाक से ही हो सकता था। ऐसा तभी हो सकता था जबकि सोहल के खिलाफ एक साझा मोर्चा खड़ा करके उसे दिल्ली के अंडरवर्ल्ड की सामूहिक ताकत दिखाई जाती। उसी गर्मागर्मी के माहौल में गुरबख्शलाल झामनानी पर ये इल्ज़ाम लगाता है कि वो सोहल से उसके खिलाफ सांठगांठ कर भी चुका था और सबूत के तौर पर वो उसे और बाकी बिरादरी को कुशवाहा वाला सोहल और झामनानी हुए वार्तालाप को टेप सुनाता है। उसी सीधे इल्जाम से पहले तो झामनानी के छक्के छूट जाते हैं, लेकिन फिर बड़ी कठिनाई से वो बिरादरी को ये विश्वास दिला पाता है कि उसने तो वो सब सोहल को भुलावे में डालने के लिए कहा था, उसे अपने रूबरू होने को प्रेरित करने के लिए कहा था ताकि जब ऐसा होता तो वो सोहल का सिर काटकर गुरबख्शलाल की नजर कर पाता। वो बात बिरादरी को हजम हो जाती है और यूं बड़ी मुश्किल के झामनानी बिरादरी के कोप का भोजन होने बच जाता है। आखिर में इस फैसले के साथ मीटिंग बर्खास्त होती है कि सोहल से मुकाबले के लिए एक सामूहिक फोर्स तैयार की जाए, धोबियों की शिनाख्त की जाए, उनकी मुकम्मल ताकत का जायजा लिया जाए और उनमें फूट डलवाकर उनका इत्तफाक तोड़ने की कोशिश की जाए। तंग के बाद गुरबख्शलाल कुशवाहा को आदेश देता है कि वो झामनानी पर मुतवातर नजर रखी जाने का प्रबंध करे। लूथरा थाने पहुंचता है तो थानाध्यक्ष रतन सिंह लूथरा को बताता है कि डिफेंस कॉलोनी में सहजपाल का कत्ल हो गया था और उसकी बीवी विद्या ने बाकायदा शक जाहिर किया था कि वो कत्ल या तो लूथरा ने खुद किया था या करवाया था। लूथरा के छक्के छूट जाते हैं। वो अपने बेगुनाह होने की दुहाई देता है और रतन सिंह को सुझाता है कि वो कत्ल गुरबख्शलाल ने कराया हो सकता था जिसका कि सहजपाल पुलिस के महकमे में भेदिया बना हुआ था या नॉन स्मगलर लेखराज मुंदड़ा ने कराया हो सकता था जिसके कि सहजपाल पीछे पड़ा हुआ था।
रतन सिंह आश्वस्त नहीं होता। वो लूथरा को वार्निंग देता है कि उसकी भलाई इसी में थी कि वो जल्द अज जल्द सहजपाल के कातिल का पता लगाकर दिखाए, क्योंकि तभी मरने वाले की बीवी के द्वारा उस पर लगाए गए इल्जाम से उसे मुक्ति मिल सकती थी। शाम को विमल योगेश पांडे से फिर मिलता है तो पांडे उसे बताता है कि उंगलियों के निशानों के मामले में लूथरा ने उसे धोखा दिया था, क्योंकि उसने खुद इस बात की तस्दीक की थी कि रिकॉर्ड में सोहल की उंगलियों के जो निशान उपलब्ध थे वो उसके नहीं थे। फिर वो विमल को आश्वासन देता है कि वो लूथरा से खुद निपटकर दिखाएगा, लेकिन इस काम के लिए वक्त दरकार था और वो वक्त हासिल करने के लिए या तो वो लूथरा से और वक्त मांगे या खुद कहीं गायब हो जाए और या बीमार बीवी को नर्सिंग होम से कहीं गायब कर दे। विमल तीसरी राय पर अमल करने का फैसला करता है। मकी निगरानी पर लगा रावत लूथरा को फोन करके बताता है कि नीलम की नर्सिंग होम से छुट्टी हो रही थी और कोल उसे वापस घर ले जा रहा था। लूथरा रावत को बदस्तूर नीलम की निगरानी करते रहने का आदेश देता है। लोटस क्लब में गुरबख्शलाल लट्टू को चार्ली और सहजपाल के कत्ल के लिए शाबाशी देता उसे इनाम इकराम से नवाजा है और फिर उसे ऐसी ऑफर देता है जिसे सुनकर लट्टू खुशी से थर-थर कांपने लगता है। वो ऑफर थी अब ढक्कन की जगह वो, और अगर वो कॉल का काम तमाम कर दिखाए तो उसे पाँच लाख रुपए का इनाम। लूथरा डिफेंस कॉलोनी थाने पहुंचता है, जहां का एस एच ओ सहजपाल के कत्ल को प्रोफेशन किलिंग की वारदात बताता है। उसकी इजाजत से लूथरा मौकाए वारदात का मुआयना करने पहुंचता है। लगोल मार्केट पहुंचता है तो चौकीदार रामसेवक से उसे मालूम होता है कि विमल घर पर नहीं था। वो रामसेवक को खुद को जयपुर कोर्ट से आया सरकारी आदमी बताता है, जिसके पास की कॉल को सर्व करने के लिए समन था। वो रामसेवक को सौ का नोट देकर इस बात के लिए राजी कर लेता है कि जब कौल साहब वहां लौटें तो वो चुपचाप इशारा करके कौल साहब को उसे पहचानवा दे ताकि वो उन्हें समन सर्व कर सके। मूढ़ रामसेवक खुशी खुशी इस सरकारी काम में मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। लट्टू जाकर कार में बैठ जाता है और विमल के वहां लौटने की प्रतीक्षा करने लगता है। यहाँ तक की कहानी आपने खबरदार शहरी में पढ़ी। अब आगे। चैप्टर एक। शुक्रवार 27 दिसंबर जारी।
साहब डिफेंस कॉलोनी थाने से लूथरा के साथ आया हवलदार बोला, यहाँ लाश पड़ी पाई गई थी। आपका आदमी यहाँ इस लोहे की सीढ़ियों के करीब से गुजर रहा था तो इधर सामने से उस पर गोलियाँ बरसाई गई थी। लूथरा ने लोहे की सीढ़ियों पर निगाह डाली। सारी गली में वैसी सीढ़ियाँ सिर्फ वो ही थी। उसकी निगाह सीढ़ियों पर से होती हुई ऊपर को उठने लगी। जब वो पहली मंजिल पर आखिरी सीढ़ी के पहलू में बने दरवाजे पर पड़ी तो उसे वो बंद न लगा। उसने गौर से उधर देखा तो पाया कि एक आंख दरवाजे और पल्ले के बीच बनी झिरी में से बाहर झांक रही थी। फिर झिरी गायब हो गई, झिरी से झांकती आंख गायब हो गई, दरवाजा एक बार हौले से कांपा और फिर स्थिर हो गया। जिस आदमी ने लूथरा बोला वारदात की खबर की थी, उसका मकान कौन सा है? हवलदार ने सीढ़ियों से परली तरफ की कतार में गली के लगभग मध्य में बने एक मकान की ओर इशारा किया। जिस मकान की ये सीढ़ियां हैं, लूथरा ने लोहे की सीढ़ियों की रेलिंग को ठकठकाया, उसमें कौन रहता है? फैमिली है दो। नीचे मकान मालिक रहता है, ऊपर किराएदार है। मकान मालिक आजकल फैमिली सहित सिंगापुर गया हुआ है। किराएदारों में से किसी ने गोलियों की आवाज नहीं सुनी? वो कहते तो ये ही है कि नहीं सुनी। कौन कौन है किराएदार की फैमिली में? एक बूढ़ा आदमी है, एक उसका जवान बेटा है, कोई तीस का साल की उम्र का, और एक बेटी है कोई अट्ठारह साल की। वारदात के वक्त सब घर में थे? हाँ। किसी ने भी गली में गोलियां चलने की आवाज नहीं सुनी? कहते तो वो यही है। हूँ। चलो यहाँ कुछ भी नहीं रखा। गली से बाहर आकर लूथरा अपनी मोटरसाइकिल पर सवार हुआ। हवलदार को उसने पीछे बैठाया और उसके थाने पहुंचा। हवलदार को थाने के सामने उतारकर पहाड़गंज का रुख करने के स्थान पर वो वापस उसी गली में लौटा। वो कुछ क्षण लोहे की सीढ़ियों के करीब खड़ा हिचकिचाता रहा, फिर दृढ़ कदमों से सीढ़ियां चढ़ता हुआ ऊपर पहली मंजिल के दरवाजे पर पहुंचा। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। कोई जवाब न मिला। कई बार दरवाजा खटखटाने पर भी कोई जवाब न मिला, लेकिन लूथरा बड़े सब्र के साथ बदस्तूर दरवाजा खटखटाता रहा। आखिरकार दरवाजा खुला। चौखट पर मनोज प्रकट हुआ। बहरे हो? लूथरा कड़क कर बोला, इतनी देर से दरवाजा खटखटा रहा हूँ।
इधर से कोई नहीं आता। मनोज कठिन स्वर में बोला, इसलिए ध्यान नहीं गया। क्या नाम है तुम्हारा? मनोज। घर में और कौन कौन है? मेरे डैडी हैं। छोटी बहन है। और? बस। रास्ता छोड़ो। क्या बात है? तफ्तीश करनी है। उसी कत्ल के बारे में जो यहाँ तुम्हारी सीढ़ियों पर हुआ। सीढ़ियों पर नहीं। मनोज ने तत्काल विरोध किया आगे गली में। एक ही बात है। एक ही बात कैसे है? रास्ते से हटो। तीव्र अनिच्छापूर्ण भाव से मनोज ने रास्ता छोड़ा। लूथरा ने भीतर कदम रखा तो उसने अपने आप को एक गलियारे में पाया जिसकी बाईं ओर दो बंद दरवाजे थे और दाईं ओर एक खुला दरवाजा था। आइए। मनोज खुले दरवाजे की ओर इशारा करता हुआ बोला। लूथरा ने सहमति से सिर हिलाया। मनोज गलियारे में आगे बढ़ा तो लूथरा उसके पीछे एक ही कदम उठाकर ठिठक गया। उसने हाथ बढ़ाकर अपने करीबी बाएं दरवाजे को धक्का दिया तो भीतर उसे निशा बैठी दिखाई दी जिसने अपनी बड़ी बड़ी पलकें फड़फड़ाते बड़े सशंक भाव से उसकी तरफ देखा। मेरी छोटी बहन है। मनोज उतावले स्वर में बोला, आइए। लूथरा आगे बढ़ा। वो दूसरे बंद दरवाजे के करीब पहुंचा तो वो उसके धक्का दिए बिना ही खुल गया और चौखट पर एक सफेद बालों वाला लेकिन हट्टा-कट्टा खूबसूरत आदमी प्रकट हुआ। मेरे डैडी हैं। मनोज बोला। क्या बात है मनोज? वो आदमी बोला। कुछ नहीं। मनोज बोला, आप आराम कीजिए। ये गली में हुए खून की बाबत कुछ पूछताछ करने आए हैं। मैं बात कर लूंगा। हमारा उस खून से कुछ लेना देना नहीं। वो आदमी बोला। जरूर नहीं होगा। लूथरा सख्ती से बोला, लेकिन पूछताछ करनी पड़ती है। ठीक है, कीजिए। उसने दरवाजा कर बंद करने का उपक्रम किया। आप क्या करते हैं? लूथरा जल्दी से बोला। कुछ नहीं। वो आदमी ठिठक कर बोला, रिटायर आदमी हूँ। जब रिटायर नहीं थे तब क्या करते थे? नौकरी। नौकरी करता था। कहाँ? लुधियाना में। बैंक जॉब थी। कब से रिटायर है?
छह साल हो गए। छोड़ी क्यों नौकरी? यूँ ही। बस छोड़ दी। क्या थे आप बैंक में? असिस्टेंट। भाई, इन बातों का तुम्हारी उस तफ्तीश से क्या वास्ता है जिसके लिए तुम यहाँ आए हो? कोई वास्ता नहीं। शुक्रिया। लूथरा मनोज के साथ हो लिया। दाईं ओर का खुला दरवाजा एक ड्राइंग रूम का था जिसमें लूथरा और मनोज आमने सामने जा बैठे। तुम क्या करते हो? लूथरा ने मनोज पर सवाल दागा। मैं क्या करता हूँ? मनोज हड़बड़ाकर बोला। हाँ। ऊँचा सुनते हो? गाइड हूँ। टूरिस्टों को दिल्ली दिखाते हो? हाँ। लाइसेंसधारी गाइड हो? रजिस्टर्ड गाइड हो? मनोज ने इनकार में सिर हिलाया। यानी कि बेकार हो? बोला न गाइड हूँ। बेकार हो। मनोज ने होंठ भींच लिए। उसके चेहरे पर असंतोष के बड़े गहरे भाव अंकित हो गए। छोटी बहन तो पढ़ती होगी? लूथरा बोला। हाँ। कौन से स्कूल में या कॉलेज में? घर पर ही पढ़ती है। फेल हो गई थी। स्कूल वालों ने दोबारा दाखिला नहीं दिया। प्राइवेट इम्तिहान देगी। कौन सी क्लास का? दसवीं का। बस दसवीं का? लगती तो बड़ी है। वो वो दो बार फेल हो चुकी है। यानी कि वो वैसी ही स्टूडेंट है जैसे तुम गाइड हो। नाम के? दिखावे के? जनाब, इन बातों का तफ्तीश से क्या रिश्ता? तुम्हारे डैडी भी यही पूछ रहे थे। आमदनी का क्या जरिया है? आमदनी क्या जरिया? हाँ। मैं मैं कमाता हूँ। ये तमाम ठाट बाट लूथरा ने ड्राइंग रूम के कीमती फर्नीचर और पर्दों वगैरह की तरफ हाथ लहराया तुम्हारी कमाई से है। डैडी के पास पुश्तैनी पैसा है, विरसे में मिला। नौकरी छोड़ने पर भी पैसा मिला था, उसी से चल रही है ठाट की जिंदगी। हाँ। तुमने मुझे पहचाना नहीं मालूम होता? उस नए सवाल से मनोज हड़बड़ाया। आप फिर वो बोला, आप दिल्ली पुलिस से हैं, सब इंस्पेक्टर हैं।
ये सब तो मेरी वर्दी बता रही है। सूरत क्या कहती है? सूरत। यानी कि पहचाना नहीं? नहीं। हाँ, मैं पहचानवाता हूँ। पाँच साल पहले कनाट प्लेस से एक फाइव स्टार होटल में पुलिस की एक रेड पड़ी थी जिसमें एक फर्जी ग्राहक भेजकर जो कालगर्ल गिरफ्तार की गई थी वो लूथरा का स्वर एकाएक बेहद कर्कश हो उठा, तेरी बड़ी बहन पूर्णिमा थी और तू उसका दलाल था। ठीक। मनोज के चेहरे का रंग उड़ गया। पॉन्ट। तब सहजपाल जो कि तेरे घर के बाहर गली में मरा पाया गया सब इंस्पेक्टर था और मैं उसका माथत ए एस आई था। साले। बहनों की कमाई खाने वाले दोजक के कीड़े। माथत तो याद नहीं रहते लेकिन वो सब इंस्पेक्टर तो नहीं भूला होगा जिसने तुझे और तेरी बड़ी लेकिन तेरे से छोटी बहन को गिरफ्तार किया था। बोल। क्या चाहते हो? तुझे मालूम है क्या चाहता हूँ। अपने मुंह से कबूल कर कि सहजपाल यहाँ आया था। उसने यहाँ से निकलकर गली में कदम रखा था जबकि वो गोलियों से भून दिया गया था। का कौन कहता है? को, कोई नहीं कहता। मैं कहता हूँ। और मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि मैंने तेरे को दरवाजे की झिरी में आंख लगाकर गली में झांकता पाया था। तेरे मन में कोई चोर न होता तो तू सरेआम दरवाजा खोल के बाहर झांकता। तेरी लुकाछिपी की हरकत ने ही मुझे शक में डाला, वरना मेरी तो तवज्जो भी न जाती तेरी तरफ या तेरे घर की तरफ। समझा? मनोज ने जोर से थूक निगली। अब जबकि मैंने तेरे और सहजपाल में ये लिंक खोज निकाला है तो ये हो ही नहीं सकता कि वो यहाँ ना आया हो। वो खामखा पिछवाड़े की गली से गुजरता नहीं हो सकता। ये उसका रास्ता नहीं। यहाँ उसका कोई मतलब नहीं। वो जरूर यहीं कहीं से निकला था। अब मुझे मालूम है वो जगह कौन सी थी। वो यहाँ नहीं आया था। तेरे झूठ बोलने से काम नहीं चलने वाला, साले। अगर वो यहाँ आया था तो यहाँ कई जगह उसकी उंगलियों के निशान होंगे। नीचे लोहे की सीढ़ियों की रेलिंग पर तो शर्तियां होंगे। फिर कैसे झूठ बोलेगा? मैं मैं थाने जाता हूँ। क्या करने? तुम मुझे यूं हल्का नहीं कर सकते।
ओह, तो तू समझता है कि थानेदार तेरी हिमायत करेगा? क्या चढ़ाता है उसे? रंडी की कमाई की चौथ देता है या रंडी पेश करता है? या दोनों चीजें? मैं मैं क्या मैं मैं साले हरामजादे, तू क्या समझता है कि अपने ही महकमे के एक आदमी के कत्ल के मामले में यहाँ का थानेदार तेरी हिमायत करेगा? तू कुछ भी भौंक ले, लेकिन अभी इतना करप्ट नहीं हुआ महकमा। वो खामोश रहा। तू अपनी जुबान बंद रखने की ढिठाई दिखा सकता है, लेकिन फिर तेरी जुबान की तरह तुम लोगों का वो धंधा भी बंद हो जाएगा जिसके दम पर तुम लोग फल फूल रहे हो, ऐश कर रहे हो। ए एस एच ओ साहब है, ऐसा नहीं होने देंगे। क्यों? एस एच ओ मामा लगता है तेरा? तेरी कालगल बहन जब काम पर निकला करेगी तो वो साथ जाया करेगा उसके। तू तुम क्या चाहते हो? हाँ, ये समझदारी का सवाल है, लेकिन इसका तुझे मालूम है। तुझे पता है मैं क्या चाहता हूँ। अब सब बक। मनोज बोलने की जगह बार बार थूक निगलने लगा और बेचैनी से पहलू बदलने लगा। अब क्या हुआ? लकवा मार गया जुबान को? तो मनोज हिम्मत करके बोला, क्यों सब जानना चाहते हो? ये केस तुम्हारे अंडर तो नहीं। तुम तो डिफेंस कॉलोनी थाने के भी नहीं हो। यानी कि यहाँ अपने थाने के सारे स्टाफ को जानता पहचानता है। वो चुप रहा। मैं पहाड़गंज थाने से हूँ। लूथरा नाम है मेरा, अजीत लूथरा। सहजपाल भी पहाड़गंज थाने से था। अपने थाने के आदमी के कत्ल में दिलचस्पी लेना मेरे लिए स्वाभाविक बात है। और कोई बात नहीं? तू लूथरा ने उसे घूर कर देखा, किस फिराक में है? देख, मेरे से सीधा सीधा साफ साफ पेश आ। मैं तुझे यकीन दिलाता हूँ कि घाटे में नहीं रहेगा। मैं तुम्हें एक बहुत जरूरी बात बता सकता हूँ। ऐसी बात अपनी कोशिशों से जिसे तुम सात जन्म तक नहीं जान पाओगे, लेकिन पहले एक वादा करो। क्या? ये कि तुम हमारा पीछा छोड़ दोगे। तुम हमें एक्सपोज नहीं करोगे। और और न ही तुम किसी को ये बताओगे कि ये बात तुम्हें कैसे मालूम हुई, कब मालूम हुई, किससे मालूम हुई। ऐसी क्या अनोखी बात है जिसके बदले में तू एकाएक अपने आप को मेरे इतने वादों का हकदार मानने लगा है?
ऐसी ही अनोखी बात है। बस ये समझ लेना कि तुमने अपनी मंजिल पा ली। अब कुछ बोल तो सही। पहले वादा करो। मेरे वादे पर एतबार कर लेगा? कर लूंगा। वो बात ही ऐसी है। उसे सुनकर वादा खिलाफी तुम्हें बहुत ही टुच्चा काम लगने लगेगा। ठीक है, किया वादा। अब बोल, सहजपाल यहीं आया था न? वो तो वो आया ही था, लेकिन मैं तुम्हें सिरे की बात बताता हूँ। मैं सुन रहा हूँ। मैं सहजपाल के कातिल को जानता हूँ। क्या? लूथरा बुरी तरह चौंका। मैं मनोज ने पूरे विश्वास के साथ फिर दोहराया, सहजपाल के कातिल को जानता हूँ। कैसे? कैसे जानता है? मैंने उसे अपनी आंखों से एक काली एम्बेसडर कार की पिछली सीट पर से सहजपाल पर गोलियां बरसाते देखा था। कौन था वो? कौन था वो? उसका नाम लतीफ अहमद है। लतीफ अहमद? लेकिन हर कोई उसे लट्टू के नाम से पुकारता है। तू उसे कैसे जानता है? बस जानता हूँ। कैसे जानता है? लूथरा जिद भरे स्वर में बोला। वो वो गुरबख्शलाल का आदमी है। पूर्णिमा लोटस क्लब में कैबरे करती थी। तब मैं अक्सर आया जाया करता था। वहां मैं दो तीन बार लट्टू से मिला था और वो गुरबख्शलाल का आदमी है। लूथरा मंत्रमुग्ध सा बोला। इसका मतलब ये हुआ कि सहजपाल का कत्ल गुरबख्शलाल ने करवाया? जाहिर है। और लट्टू की उससे क्या जाती अदावत होगी? होगी? लट्टू का कोई मौजूदा पता ठिकाना जानता है? नहीं। अब तो मैं सालों से उससे नहीं मिला। पूर्णिमा हांगकांग चली गई थी तो मैंने भी लोटस क्लब जाना बंद कर दिया था। हूँ। लेकिन उसका पता ठिकाना जान लेना क्या मुश्किल काम होगा तुम्हारे लिए। लोटस क्लब में बहुत लोग उसका पता ठिकाना जानते होंगे, बल्कि लोटस क्लब ही उसका पता ठिकाना होगा। हूँ। लूथरा ने जोर की हुंकार भरी। वो कुछ क्षण खामोश बैठा रहा और फिर एकाएक उठ खड़ा हुआ। उसे उठता देखकर मनोज भी उठा। जीता रह बेटा। लूथरा मनोज का कंधा थपथपाता हुआ बोला, इस एक बात से ही समझ ले तूने अपने सारे पाप बख्शवा लिए। मनोज ने चैन की लंबी सांस ली। अपना वादा याद रखना। फिर वो बोला, फिक्र न कर।
फिर बहुत खुश खुश लूथरा वहाँ से विदा हुआ। Asterisk asterisk asterisk. Cream colour की एक फिएट हाउसिंग कॉम्प्लेक्स की बी के सामने आकर खड़ी हुई। फिएट की छत पर एक व्हील चेयर लदी हुई थी। उसमें चार सवारियाँ थी। पीछे दो स्त्रियाँ बैठी थी और आगे दो पुरुष थे। सावधान हो गया। परे खड़ी काली एम्बेसडर के काले शीशे के पीछे से वो सामने देखता रहा। फिट के पीछे ही एक बंद जीप थी जो कि एन फिएट के पीछे आ रही थी। लहू ने देखा कि फिट के ठीक से रुक पाने से भी पहले बंद जीप में से दो हमशक्ल नौजवान निकले और फिएट की ड्राइविंग सीट की ओर के पहलू में जा खड़े हुए। एक और सफ़ेद रंग की एम्बेसडर कार भी हाउसिंग कॉम्प्लेक्स के ड्राइववे पर प्रकट हुई, लेकिन वो पहली दो कारों से परे ही रुक गई। लट ने नोट किया कि उसमें चार आदमी सवार थे, जिनमें से दो कार का पिछला दरवाज़ा खोलकर बाहर निकले और लापरवाही से सामने लाबी की दिशा में देखने लगे। पुलसिए मालूम होते हैं। ड्राइविंग सीट पर बैठा फौजी एकाएक बोला। लट ने सहमति में सिर हिलाया और फिर तनिक ने चिंतित भाव से बोला, दोनों में से वो जो कार के हुड के साथ लगा जम्हाइयाँ ले रहा है और अंगड़ाइयाँ तोड़ रहा है, वो तो शर्तिया पुलसिया है। कैसे? जूते देख साले के। कपड़े अपने पहने हैं, लेकिन जूते वही हैं, जो पुलिस वालों को वर्दी के साथ मिलते हैं। फौजी ने फिर रावत की तरफ़ निगाह दौड़ाई और फिर बड़े प्रशंसात्मक भाव से सहमति में सिर हिलाया। तभी क्रीम कलर की फिएट की अगली सीट पर बैठे दोनों पुरुष बाहर निकले। रामसेवक कार के करीब प्रकट हुआ। उसका एक हाथ उसके सिर के ऊपर तक उठा और फिर तत्काल नीचे गिरा। लट्टू संभल कर बैठ गया। दोनों हमशक्ल नौजवानों में से तो कोई कौल हो नहीं सकता था, क्योंकि वो तो साफ साफ जुड़वे मालूम होते थे। फिएट में से निकले दोनों पुरुषों में से एक अपनी सफ़ेद वर्दी से आर्डरली मालूम होता था, इसलिए वो भी कॉल नहीं हो सकता था। यानी कि फिएट को ड्राइव करके वहाँ पहुँचा शख्स ही कॉल था। आर्डरली फिएट की छत पर से व्हील चेयर खोलने लगा। लट्टू को वो माहौल गोलीबारी के लिए मुनासिब न लगा। सफ़ेद एम्बेसडर वालों की वहाँ मौजूदगी उसे फिक्र में डाल रही थी। अगर दो पुलसिए थे तो ज़ाहिर था कि उनकी निगाहों का मरकज भी कौल ही था।
वो कॉल को और उसके गिर्द मौजूद सबको शूट कर सकता था, लेकिन एम्बेसडर वालों की मौजूदगी की वजह से उसका वहां से पलायन घपले में पड़ सकता था। कोई बात नहीं, उसने अपने आप को तसल्ली दी, कुछ तो हाथ लगा। अपना शिकार तो पहचाना उसने। एम्बेसडर वाले टल जाएं तो कॉल को उसके घर में घुस के शूट करके आऊंगा। व्हील चेयर जमीन पर पहुंच गई तो फिएट का लाबी की ओर का पिछला दरवाजा खुला और फिर विमल और आर्डरली ने मिलकर नीलम को फिएट में से निकालकर व्हील चेयर पर बिठाया। फिर आर्डरली व्हील चेयर भीतर को लुढ़काने लगा। सुमन व्हील चेयर के साथ साथ और विमल उसके आगे चलने लगा। हमशक्ल युवक दाएं बाएं आर्डरली के पीछे चलने लगे। वो लोग लाबी में दाखिल हो गए तो रावत टहलता हुआ वहां पहुंचा और लाबी में ठिठका खड़ा विमल वगैरह को लिफ्ट में सवार होता देखता रहा। लिफ्ट का दरवाजा बंद होने को हुआ तो रावत भी पूरी बेशर्मी से उनके साथ लिफ्ट में दाखिल हो गया। लट्टू अपनी कार में खामोश बैठा रहा। पुलिसियों ने उसका काम बिगाड़ दिया था। वो वहां न होते तो अब तक वो अपना काम निपटाकर वहां से चल भी दिया होता। कितना आसान साबित होता पांच लाख रुपया कमाना, कोई बात नहीं, उसने फिर अपने आप को तसल्ली दी, सहज पके सो मीठा हुए। पांच मिनट बाद रावत लाबी में प्रकट हुआ। उसने बाहर खुले में आकर परे खड़ी सफेद एम्बेसडर कार की तरफ हाथ हिलाया। तत्काल कार से बाहर खड़ा युद्धवीर कार की पिछली सीट पर सवार हो गया। आगे ड्राइविंग सीट पर बैठे व्यक्ति ने कार को चालू किया और उसे रावत के करीब ला खड़ा किया। फिर रावत के इशारे पर उसने कार को यूं लाबी के सामने कार पार्किंग में खड़ा किया कि उसका रुख लाबी के भीतर की ओर हो गया। रावत कार में पीछे युद्धवीर के पहलू में जा बैठा और पांच मिनट बाद व्हील चेयर लुढ़कता आर्डरली लाबी में प्रकट हुआ। वो वहां मौजूद रामसेवक के करीब पहुंचा। उसने रामसेवक को कुछ कहा जिसके जवाब में रामसेवक ने सहमति में सिर हिलाया। फिर आर्डरली व्हील चेयर वहीं रामसेवक के करीब छोड़कर पैदल एक तरफ को चल दिया। पांच मिनट बाद एक टैक्सी में सवार वो वहां लौटा। उसने व्हील चेयर को टैक्सी की छत पर लादा और फिर टैक्सी में बैठकर वहां से रुखसत हो गया। पंद्रह मिनट बाद हमशक्ल नौजवानों के साथ विमल लाभ में प्रकट हुआ। लट्टू संभल कर बैठ गया, लेकिन विमल तत्काल ही फिएट में सवार हो गया।
हमशक्ल युवकों में से एक विमल के साथ फिएट में सवार हो गया और दूसरा बंद जीप में जा बैठा। फिएट और जीप आगे पीछे वहां से रवाना हो गई। लट्टू ने सशंक भाव से सफेद एम्बेसडर की ओर देखा। उसका इंजन तक चालू नहीं हुआ था। यानी कि पुलसिए जो कॉल के पीछे लगे लगे वहां तक पहुंचे थे, अब कॉल के पीछे ही लगे लगे वहां से रुखसत होने का कोई इरादा नहीं रखते थे। लट्टू खुश हो गया। एक विकट समस्या अपने आप ही हल हुई जा रही थी। चल, वो फौजी से बोला। फौजी ने फौरन कार स्टार्ट की और उसे विमल की कार के पीछे डाल दिया। Asterisk asterisk asterisk. Luthra Lotus Club पहुंचा। डोरमैन ने बड़े सशंक भाव से उसकी वर्दी पर निगाह डाली और फिर प्रवेश द्वार खोल दिया। लूथरा ने जगमग करती क्लब के भीतर कदम रखा। तत्काल एक स्टीवर्ड उसके पास पहुंचा और डोरमैन जैसे ही सशंक भाव से उसकी ओर देखने लगा। लाल साहब से मिलना है, लूथरा बोला। कौन लाल साहब? पेटेंट जवाब मिला। गुरबख्शलाल साहब। इस नाम का कोई आदमी यहाँ नहीं पाया जाता, पागल हुआ है। स्टीवर्ड खामोश रहा। कुशवाहा के बारे में क्या कहता है? वो भी यहाँ पाया जाना है या नहीं? आप कुशवाहा साहब से मिलना चाहते हैं? चाहता तो हूँ भाई। आइए। लूथरा स्टीवर्ड के साथ हो लिया। स्टीवर्ड ने हाल पार किया और बार के पहलू में बने एक दरवाजे को खोला। आगे एक गलियारा था जिसके दाई ओर के पहले दरवाजे को उसने खोला तो लूथरा ने पाया कि वो एक ऑफिसनुमा कमरा था। स्टीवर्ड उसे वहां बैठने का इशारा करके वहां से रुखसत हो गया। लूथरा एक कुर्सी पर जा बैठा और प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर बाद कुशवाहा वहां पहुंचा। लूथरा को देखकर उसके नेत्र सिकुड़े, फिर तत्काल उसके चेहरे पर एक बनावटी मुस्कराहट प्रकट हुई और वो बोला, आइए आइए, खुशामदीद। लूथरा ने बैठे बैठे ही भावहीन ढंग से उससे हाथ मिलाया। कुशवाहा उसके सामने बैठ गया। उसने प्रश्नसूचक नेत्रों से लूथरा को देखा। मुझे पहचान तो लिया है न? लूथरा बोला, आज सुबह थाने में मुलाकात हुई थी। हाँ। कुशवाहा जबरन मुस्कुराया, लेकिन तब ये नहीं सोचा था कि आज ही शाम होते होते फिर मुलाकात हो जाएगी। मैंने भी। कैसे आए? आने का क्या है? लूथरा लापरवाही से बोला।
सोहल को गिरफ्तार करा के उसे सजा दिलाने पर तुम्हारे बॉस की मुझे छह लाख की ऑफर है। समझ लो एडवांस कलेक्ट करने आया हूँ। वो जवाब तो तुमने सोचकर दो दिन बाद देना था, दो दिन में देना था। यानी कि सोच लिया? अभी नहीं। क्या मतलब? वो भी एक काम है जिसके लिए मैं यहाँ आ सकता हूँ, लेकिन अभी मैं किसी और काम से आया हूँ। वो भी बोलो। मैं जिससे यारी करता हूँ, उसके भले बुरे में शरीक होना, उसके काम आना मैं अपना फर्ज समझता हूँ। बड़ी अच्छी समझ है तुम्हारी। सुबह तुम्हारे दो आदमी छुड़ाने में मैं तुम्हारे काम आया था, इसीलिए मैंने अब भी यहाँ आना अपना फर्ज समझा। मैं समझा नहीं। मैं समझाता हूँ। तुम लोगों की एक कार हिट एंड रन एक केस के लिए जिम्मेदार है। दो आदमी ऑन दी स्पॉट मारे गए हैं। हमारी कार काली एम्बेसडर मार्क फोर, सारे शीशे काले। ऐसी कार क्या दिल्ली शहर में सिर्फ हमारे पास है? एक चश्मदीद गवाह का कहना है कि कार की पिछली नंबर प्लेट के ऊपर लोटस क्लब लिखा हुआ था। उसने नंबर भी देखा? हाँ। क्या नंबर देखा? डी ई एस सत्तासी हजार चार सौ इकसठ इंच। बकवास। हमारे पास इस नंबर की कोई गाड़ी नहीं और न ही हमारी किसी गाड़ी की नंबर प्लेट पर कहीं लोटस क्लब लिखा हुआ है। चश्मदीद गवाह ने ही नंबर बताया था। उसने गलत बताया था। एकाध अक्षर या एकाध अंक गलत हो सकता है, लेकिन सारा नंबर गलत है। ऐसी गाड़ी तो है ना आप लोगों के पास? काले शीशों वाली, मार्क फोर वाली एम्बेसडर? वो तो है, लेकिन उसका नंबर वो नहीं है जो तुम बता रहे हो। उसका क्या नंबर है? डी आई एफ सात हजार सात सौ अड़तालीस इंच। पॉइंट। दोपहर के करीब वो कहाँ थी? पता नहीं कहाँ थी। अब कहाँ है? अब भी पता नहीं कहाँ है। किसके अधिकार में है? हमारे बहुत ही भरोसे के ड्राइवर के अधिकार में है, यानी कि वो हिट एंड रन में शरीक नहीं हो सकता।
हो सकता है। हिट एंड रन में कोई भी ड्राइवर शरीक हो सकता है। गाड़ी किसी के भी काबू से बाहर जा सकती है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि ऐसी कोई वारदात कर चुकने के बाद उसने फौरन यहाँ खबर न की हो। तुम वारदात दोपहर की बता रहे हो। अब शाम होने को आ रही है। फौजी ने किसी को गाड़ी के नीचे दिया होता तो वो कब का यहाँ पहुँच चुका होता। उसके साथ और कौन था? क्या पता कौन था। आएगा तो पूछेंगे। बिना पूछे भी तो मालूम हो सकता है, कैसे? तुमने ही उसके साथ किसी को भेजा हो। मैंने नहीं भेजा। लाल साहब ने? उन्होंने नहीं भेजा। पूछ तो लो उनसे। जरूरत नहीं। जो उन्हें मालूम होता है, वो मुझे भी होता है। फिर भी। क्या फिर भी? जब मैं कह रहा हूँ कि जिस गाड़ी को तुम हिट एंड रन में शरीक बता रहे हो, वो हमारी नहीं हो सकती तो फिर इस बात से क्या फर्क पड़ता है कि उसमें कौन सवार था? समझ लो काला चोर सवार था उसमें। यानी कि लूथरा बड़े असंतोषपूर्ण भाव से बड़बड़ाया, मैं यहाँ बेकार ही आया। आए तो बेकार ही। कुशवाहा जबरन मुस्कराया। लेकिन जो जज्बा तुम्हें यहाँ लाया है, वो काबिले तारीफ है। हम फिर भी तुम्हारे शुक्रगुजार हैं। लूथरा खामोश रहा। एक बात गिरह बांध लो। हमारे काम आओगे, हमारे से बनाकर रखोगे तो घाटे में नहीं रहोगे। लाल साहब की यही खूबी है कि वो मैं गाड़ी पर एक निगाह फिर भी डालना चाहता हूँ। कुशवाहा खामोश हो गया। उसके चेहरे पर क्षणभर को असहिष्णुता के भाव प्रकट हुए और फिर लुप्त हो गए। वो किस लिए? वो भरसक अपने स्वर को सुसंयत करता हुआ बोला। हिट एंड रन के टेलटेल साइज होते हैं। छुपाए नहीं छुपते ऐसे निशानात। न सिर्फ छुपते नहीं, बल्कि अपनी कहानी खुद कहते हैं। मैं तुम्हारी उस गाड़ी को देखकर ये तस्दीक करना चाहता हूँ कि यानी कि हमारी जुबान की कोई कीमत नहीं। इस मामले में तुम्हारी जुबान का हवाला बेमानी है। जो चीज तुमने भी नहीं देखी, उसकी तुम क्या तस्दीक कर सकते हो? जो शख्स हमारे भले बुरे में शरीक होने का, हमारे काम आने का ख्वाहिशमंद हो, उसके ये तेवर होने चाहिए। जो आदमी हमारी तरफ हो, उसने तस्दीक करके हमारी बात मानी तो क्या खाक हमारी तरफ हुआ?
मैं, लूथरा बड़े सब्र से बोला, गाड़ी तुम्हारी बात की तस्दीक के लिए या उस पर उंगली उठाने के लिए नहीं देखना चाहता। तो क्यों देखना चाहते हो? ये जानने के लिए देखना चाहता हूँ कि मैंने तुम्हारे ऊपर कितना बड़ा एहसान किया है, कोई एहसान किया भी है या नहीं। ओ ओ तो ये बात है। हाँ, मैं वॉलंटियर होता तो ये बात न होती। असल पुलसिए हो। हाँ, लूथरा पूरी ढिठाई से बोला। ठीक है, देख लेना गाड़ी। अब ये बताओ कि यहाँ बैठ के गाड़ी के लौटने का इंतजार करना चाहते हो या लौट के आओगे? यहाँ तो पता नहीं कब तक इंतजार करना पड़े। लौट के ही आऊंगा। गाड़ी लौटेगी तो मैं फोन पर तुम्हें खबर कर दूंगा। ठीक है। लूथरा उठ खड़ा हुआ। बैठो, कोई चाय पानी? ठंडा गर्म? शुक्रिया, अभी नहीं, लौटने पर। मर्जी तुम्हारी। एक बात और, जब गाड़ी लौट आए तो उसके मुसाफिरों को भी रोक के रखना। फौजी कोडोट या और जो कोई भी उसके साथ हो। वजह? कोई खास नहीं, रोक के रखना। कुशवाहा ने अनमने भाव से सहमति में सिर हिला दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। वली मोहम्मद ने एक सरसरी निगाह परे सड़क पर खड़ी काले शीशों वाली काली एम्बेसडर पर डाली जिसे वहां खड़े दस मिनट होने को हो रहे थे, लेकिन तब तक न उसका कोई खिड़की दरवाजा खुला था, न कोई उसमें से बाहर निकला था और न बाहर से आकर कोई उसमें सवार हुआ था। अब उसे याद आ रहा था कि वैसी काली एम्बेसडर उसने कोविल हाउसिंग कॉम्प्लेक्स के अहाते में भी देखी थी। उस घड़ी वो करजन रोड पर स्थित उस इमारत की लाबी में मौजूद था जिसकी पांचवी मंजिल पर स्थित गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन के ऑफिस तक उसका जुड़वा भाई अली मोहम्मद विमल के साथ गया था। क्या वो कार गोल मार्केट और करजन रोड के बीच के रास्ते में भी कहीं दिखाई दी थी? वो कोई फैसला न कर सका। शाम के वक्त उस रास्ते पर वाहनों की बहुत भीड़ भाड़ रहती थी, इसलिए बहुत मुमकिन था कि रास्ते में वो गाड़ी उसकी तवज्जो में आने से रह गई हो। कुछ क्षण सोचता रहा, फिर उसने लिफ्टों की तरफ निगाह डाली। दोनों लिफ्टों के इंडिकेटर बता रहे थे कि एक इमारत की पंद्रहवीं और दूसरी अठारहवीं मंजिल पर थी।
यानी कि तत्काल कोई लिफ्ट नीचे लाबी में नहीं पहुँच जाने वाली थी। अपने स्थान से हटा और लापरवाही से टहलता हुआ काली एम्बेसडर के करीब पहुँचा। उसने नोट किया कि कार के शीशे इतने काले थे कि भीतर झांक पाना कतई मुमकिन नहीं था। बहुत गौर से देखने के बावजूद वो ये फैसला भी न कर सका कि भीतर कोई था भी या नहीं। वो आठ दस कदम आगे बढ़ा, ठिठका और वापस लौटा। अब उसका रुख कार की ड्राइविंग सीट की ओर था। कार की विंडस्क्रीन का शीशा क्योंकि काला नहीं था, इसलिए उसके पीछे ड्राइविंग सीट पर बैठे फौजी को उसने साफ देखा। पिछली सीट की कोई सवारी या सवारियाँ उसे फिर भी न दिखाई दी। वो वापस लाबी में लौट गया। उसके जेहन में कहीं कोई घंटी बज रही थी, जो उसे उस काली एम्बेसडर से सावधान रहने की चेतावनी दे रही थी। तभी उसने सफेद मोटरसाइकिल पर सवार ट्रैफिक पुलिस के सब इंस्पेक्टर को काली एम्बेसडर के पहलू में पहुँचते देखा। ड्राइवर को उसने क्या कहा, ये तो फासले से वली मोहम्मद न जान सका, लेकिन काली एम्बेसडर के तत्काल स्टार्ट होकर वहाँ से चल पड़ने से उसने यही अंदाज लगाया कि पुलिसिया गाड़ी वहाँ खड़ी किए जाने पर एतराज कर रहा था। काल एम्बेसडर कनाट प्लेस की दिशा में बढ़ी और फिर निगाहों से ओझल हो गई। वली मोहम्मद ने राहत की सांस ली। गाड़ी पार्किंग में खड़ी कीजिए। ट्रैफिक पुलिस का सब इंस्पेक्टर सख्ती से बोला, या यहाँ से हटाइए। रियर व्यू मिरर में से फौजी की निगाह पीछे बैठे लट्टू से मिली। जल्दी कीजिए नहीं तो मैं चालान काटता हूँ। लट्टू ने हौले से सहमति में सिर हिलाया। अभी लो मालिक, फौजी जबरन मुस्कराता हुआ बोला। उसने तत्काल गाड़ी को आगे बढ़ाया। पीछे अपनी मोटरसाइकिल के पहलू में खड़ा सब इंस्पेक्टर संदिग्ध भाव से आगे बढ़ती गाड़ी को देखता रहा। उसे अंदेशा था कि ड्राइवर गाड़ी को आगे बढ़ाकर खड़ी कर देगा। वस्तुत फौजी का यही इरादा था। पुलसिए के विदा होते ही वो गाड़ी को वहीं ला खड़ी करने का इरादा रखता था। ये गश्त वाला पुलसिया है, लूटू चिंतित भाव से बोला, चला भी गया तो फिर आ जाएगी। तो क्या किया जाए? फौजी बोला। किसी ऐसी गाड़ी का सहारा लेना पड़ेगा जिसका यूँ चलती सड़क पर खड़ा होना न मना हो और न किसी को अजीब लगे। एम्बुलेंस? मुर्दा गाड़ी?
दोनों ठीक है, लेकिन मेरे जेहन में एक और गाड़ी है जिसका फौरन इंतजाम भी मुमकिन है। उसके लिए ज्यादा दूर भी नहीं जाना पड़ेगा। करीब मद्रास होटल के पिछवाड़े की एक वर्कशॉप में ही खड़ी है वो। मद्रास होटल चल। इतने में ही चिड़िया फुर्र हो गई तो? तो मजबूरी है। लेकिन कोई बात नहीं, हम फिर तलाश कर लेंगे। आखिर अब हम उसकी सूरत से वाकिफ हैं, उसके घर के पते से वाकिफ हैं। वो तो है, लेकिन लौटने पर हमें ये कैसे पता चलेगा कि वो अभी भीतर ही है कि हमारी गैर हाजिरी में चला गया वहां से? उसकी क्रीम कलर की फिएट से पता चलेगा जिस पर सवार होकर यहाँ तक पहुंचा है। पार्किंग में वो हुई तो वो भी होगा, वो न हुई तो समझ लेंगे कि वो चला गया वहां से। फिर आगे की आगे देखेंगे। ठीक है। Asterisk asterisk asterisk. Luthra गोल मार्केट पहुंचा। उसे देखते ही रावत तत्काल कार से निकला और उसकी मोटरसाइकिल के करीब पहुंचा। क्या खबर है? लूथरा बोला। रावत ने बताया। ये बात उसने खासतौर से चटखारे ले लेकर बयान की कि वो कौल और उसकी हामला बीवी के साथ एक ही लिफ्ट पर सवार होकर ऊपर सातवीं मंजिल पर गया था, वहां की कौल का फ्लैट था। पट्ठा ऐसा बिफरा था, रावत हंसता हुआ बोला कि उसका बस चलता तो मुझे अपने फ्लैट में घसीट के मारता। लूथरा ने अनबने भाव से हंसी में उसका साथ दिया और बोला, यानी कि अब कौल की बीवी अपने फ्लैट में है और कोल यहाँ से कहीं गया है? हाँ। रावत एकाएक गंभीर हुआ, लेकिन एक बात है। क्या? वो अकेला नहीं था। उसके साथ दो हमशक्ल लड़के थे जो साफ साफ उसके बॉडीगार्ड बने मालूम होते थे। अच्छा। जी हाँ। वो एक बंद जीप में कौल की कार के पीछे पीछे वहां पहुंचे थे और जब कौल यहां से गया था तो एक जना उसके साथ उसकी फिएट में बैठा था जो कि साफ जाहिर करता है कि वो दोनों कौल के ही साथ थे। वो हमशक्ल लड़के लूथरा के जेहन में उन दो लड़कों की सूरत उभरी जिन्हें उसने उसी सुबह कौल के फ्लैट के ड्राइंग रूम में बैठे देखा था। एक ही उम्र के थे, जैसे जुड़वां भाई हों। जी हाँ। और और एक बड़ी अजीब बात है। वो क्या? मैंने एक काली एम्बेसडर कॉल की कार और उसके पीछे चलती बंद जीप के पीछे लगती देखी थी। काली एम्बेसडर?
वैसे वो मेरा वहम भी हो सकता है, क्योंकि आती बार थी। शीशे भी काले थे? हाँ। वो नंबर देखा था। नंबर की तरफ तो ध्यान नहीं गया था। तेरा ध्यान नहीं गया था या किसी का भी ध्यान नहीं गया था? मेरा मेरा ध्यान नहीं गया था। बाकी जनों से पूछ कर देख, शायद किसी और का नंबर की तरफ ध्यान गया हो। रावत पूछ कर आया। मालूम हुआ कि उस काली एम्बेसडर का नंबर डी आई एफ सात हजार सात सौ अड़तालीस था। Asterisk asterisk asterisk. वली मोहम्मद ने सड़क की ओर निगाह उठाई तो पाया कि जहां कोई दस मिनट पहले वो काले शीशों वाली काली एम्बेसडर खड़ी थी, वहां अब एक फास्ट फूड बेचने वाली रंग वेन आन खड़ी हुई थी। तत्काल ही उसकी निगाह वहां से परे भटक गई। उस इलाके में वैसी मोबाइल केटरिंग वैन का देखा जाना आम बात थी। वहां तो सैंडविच, पकौड़ा, काफी, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह बेचने वाली वैसी एक वैन सरकारी काफी हाउस की भी आती थी। पाँच मिनट बाद जब उसकी निगाह फिर वैन पर पड़ी तो उसके माथे पर असमंजस की लकीरें खिंच गई। अभी तक वैन के दोनों पहलुओं की आयताकार खिड़कियों पर लगे वो ढक्कन नहीं खुले थे जो कि खुल जाने पर सर्विस काउंटर का काम करते थे। और पाँच मिनट बाद भी वैन पूर्ववत बंद ही खड़ी थी। वली मोहम्मद का माथा ठनका। उसने एक बार फिर लिफ्टों के इंडिकेटर पर निगाह डाली और लापरवाही से टहलता हुआ वैन के करीब पहुंचा। उसने वैन की एक परिक्रमा की और फिर उसके ड्राइविंग सीट की ओर वाले पहलू के करीब पहुंचा। ड्राइविंग सीट पर फौजी बैठा था जिसे कि उसने काली एम्बेसडर के ड्राइवर के रूप में फौरन पहचाना। तत्काल उसके कानों में खतरे की घंटियां बजने लगी। उसने जेब से एक पाँच का नोट निकाला और बड़े सहज भाव से उसे फौजी की ओर बढ़ाया। फौजी हड़बड़ाया। क्या है? वो बोला। एक काफी। वली मोहम्मद बोला। क्या? अरे काफी नहीं समझता। यहाँ काफी कहाँ है? तो चाय होगी। एक चाय दो। काफी दो। चाय दो। क्या मतलब है भाई तेरा? तेरा क्या मतलब है? इतनी बड़ी केटरिंग वैन में चाय काफी कुछ नहीं मिलती?
के केट। ओ, तब कहीं जाकर फौजी को याद आया कि वो फास्ट फ़ूड बेचने वाली केटरिंग वैन की ड्राइविंग सीट पर बैठा था, अभी चाय काफ़ी नहीं है। तो जो तैयार है वो दो। अभी कुछ तैयार नहीं है। कोई ठंडा वंडा तो होगा। नहीं है। कमाल है। ये कैसी दुकानदारी हुई जो। कान मत खा और चलता फिरता नज़र आ। अभी दुकानदारी शुरू होने में टाइम है। अरे, कुछ बना के भी तो लाते होवोगे। कोई सैंडविच, कोई कटलेट, कोई समोसा, कुछ। कहा ना अभी कुछ तैयार नहीं है। हद है, भाई। इतनी बड़ी वैन लेकर आ गए और तैयार भी नहीं है। अरे टल न यार, फौजी बड़ी मुश्किल से जब्त कर पा रहा था, क्यों अपना भी वक्त जाया कर रहा है। वली मोहम्मद वहाँ से हट गया। फौजी की निगाह से छुपने के लिए वो पहले वैन से परे आगे सड़क पर चला गया और फिर राहगीरों की ओट में चलता हुआ वापस विमल के ऑफ़िस वाली इमारत की ओर बढ़ा। वो पांचवी मंजिल पर जाने के लिए लिफ्ट में सवार हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। विमल ने आखिरी फ़ाइल भी निपटाई और फिर घड़ी पर निगाह डाली। छह बजने को थे। उसने मेज पर बिखरी फाइलें इकट्ठी की और फिर उनके साथ अपने बॉस शुक्ला के ऑफ़िस में पहुँचा। ये पाँच केस है, वो फाइलें शुक्ला के सामने मेज पर रखता हुआ बोला जो ज़रूरी थे। इन्हें मैंने निपटा दिया है। इस वक्त कोई फौरी काम मेरे पास नहीं है। तो शुक्ला उलझनपूर्ण स्वर में बोला, वो क्या है कि मैं कुछ दिन दफ्तर नहीं आ सकूँगा। बीमार बीवी की वजह से? वो भी वजह है। कुछ और भी जाती दुश्वारियाँ हैं। शुक्ला साहब, न सिर्फ़ मैं ऑफ़िस नहीं आ सकूँगा, मैं आपको फ़ोन पर भी उपलब्ध नहीं हो पाऊँगा। भाई, घर पर तो होवोगे? विमल ने इनकार में सिर हिलाया। यानी कि कहीं बाहर जा रहे हो? यही समझ लीजिए। बड़ी मिस्टीरियस बातें कर रहे हो, भाई। और ये फिएट की चाबियाँ। विमल ने फाइलों के ऊपर चाबियों का एक गुच्छा रखा। कार तो बेशक अभी पास रख लो। तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी। अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सर। पक्की बात?
जी हाँ। ठीक है। जैसा तुम चाहो। अपने कामकाज इत्मीनान से निपटा लो। ऑफिस जब मर्जी आना, thank you, sir. Vimal Shukla से हाथ मिलाकर बाहर निकला तो उसे रिसेप्शन पर अली वली दोनों बड़े दिखाई दिए। वो लंबे डग भरता उनके करीब पहुंचा। जनाब उसके मुंह भी खोल पाने से पहले दोनों में से एक बोला, जब तक हम दोनों में से कोई वापस यहाँ आपके पास न लौटे, यहाँ से बाहर न निकलिएगा। फिर इससे पहले कि वो कोई वजह पूछ पाता, दोनों फुर्ती से वहां से बाहर निकल गए। लिफ्ट द्वारा दोनों नीचे पहुंचे। वहां पहले अली मोहम्मद बाहर निकला और उस घड़ी छुट्टी करके बाहर निकलते लोगों हुजूम के साथ बढ़ चला। दो मिनट बाद वली मोहम्मद ने बाहर कदम रखा। उसने फिर पांच का नोट अपने हाथ में ले लिया और फिर केटरिंग वैन की ड्राइविंग सीट पर बैठे फौजी के करीब पहुंचा। पूर्ववत उसने नोट फौजी की ओर बढ़ाया। फिर आ गया। फौजी भुनभुनाया, अब क्या है? अब तो कुछ बन गया होगा। वली मोहम्मद बड़ी मासूमियत से बोला, कुछ नहीं बना, भाग जा। कमाल है। हाँ कमाल है, चल फूट। अरे बात तो तमीज से करो। कान मत खा बेटा, जा जा कहीं और से अपनी जरूरत की चीज खरीद। और कहाँ से? कहीं से भी। कहीं से कहाँ से? फौजी हत्थे से उखड़ गया। दफा हो जा, वो एकाएक सांप की तरह फुंफकारा, वरना गर्दन मरोड़ दूंगा। गर्दन इधर मेरी मरोड़। फौजी ने चिक्कर अपने पीछे देखा तो पाया कि पता नहीं कब को वैन का परली तरफ का दरवाजा खोलकर एक और लड़का वैन में घुस आया था और अब वो उसकी पसलियों में रिवाल्वर की नाल सटाए उसके पहलू में बैठा था। फौजी की उसकी सूरत पर निगाह पड़ी तो वो और भी भौचक्का हो गया। वो कभी अपने पहलू में मौजूद अली की तो कभी बाहर सड़क पर खड़े वली की सूरत देखने लगा। तब उसकी समझ में आया कि बाहर खड़ा लड़का उसे खामखा की बातों में उलझा रहा था ताकि उसका जोड़ीदार दूसरी तरफ से उसके सिर पर आन सवार होता। खबरदार, अली बोला, आवाज न निकले।
कौन हो तुम लोग? अली ने अपने माथे की भरपूर ठोकर अपनी तरफ देखते फौजी की नाक पर जमाई। फौजी पीड़ा से बिलबिला गया। मैंने कहा, अली कहभरे स्वर में बोला, आवाज न निकले। फौजी ने दांत भींच लिए। तभी उसे परे धकेलता हुआ वली भीतर घुस आया। एन उसी वक्त विमल के ऑफिस में उसकी टोह लेने की गरज से लूथरा वहां पहुंचा था। केटरिंग वैन की तरफ उसकी तवज्जो हरगिज न जाती अगर उसने दो हमशक्ल लड़कों को दाएं बाएं से उसके ड्राइविंग केबिन में सवार होता न देखा होता। रावत ने भी वैसे दो हमशक्ल लड़कों का जिक्र किया था जो कि उसे साफ साफ कॉल के बॉडीगार्ड लगे थे। तो क्या कॉल केटरिंग वैन में था? अगर वो हमशक्ल लड़के सच में ही कॉल के बॉडीगार्ड थे तो कॉल उनसे दूर तो नहीं हो सकता था। लेकिन उस केटरिंग वैन में क्या माजरा था? तभी वैन सड़क पर आगे बढ़ चली। किसी अज्ञात भावना से प्रेरित होकर लूथरा फुर्ती से अपनी मोटरसाइकिल पर सवार हो गया और वैन का पीछा करने लगा। वैन के भीतर स्टेनगन लिए छुपे बैठे लट्टू ने हरकत महसूस की तो वो बोल पड़ा, अबे कहाँ जा रहा है? उसी घड़ी वैन वली चला रहा था और फौजी दोनों भाइयों के बीच सैंडविच हुआ बैठा था। बोल अली उसके कान में बोला, पुलसिया हटा रहा है, चक्कर लगाकर लौट आएगा। साथ ही उसने उसकी पसलियों में रिवाल्वर की नाल चुभो। कहीं नहीं। फौजी खंखार कर गला साफ करता हुआ उच्च स्वर में बोला, वो पुलसिया फिर गले रहा था। मैं चक्कर काटकर यहीं वापस लौट आऊंगा। इस गाड़ी के भी गले पड़ रहा है? हाँ। क्यों? मालूम नहीं। लट्टू खामोश हो गया। आगे चौराहे से वली मोहम्मद ने वैन को बाएं टालस्टाय मार्ग पर मोड़ दिया। भीतर एक ही आदमी है ना? फौजी के कान में बोला। फौजी ने सहमति में सिर हिलाया। हथियारबंद? हाँ। कौल को मारने के लिए? तुम लोग कौन हो? तुम्हारे ही भाईबंद हैं। हमें भी ये ही काम मिला हुआ है। फिर भी हमारी मुखालफत कर रहे हो? मुखालफत नहीं कर रहे, तुम्हें ये काम करने से रोक रहे हैं ताकि ये काम हर पहले कर सकें। पहले कर सकें ताकि इनाम हमें हासिल हो सके।
ओ, यानी कि लाल साहब ने ये काम तुम लोगों को पा हुआ है? उन्होंने ये काम सब लोगों को सौंपा हुआ है। जो कोई भी कम पहले कर लेगा, इनाम का हकदार वो ही होगा। कमाल है। हमें तो खबर नहीं इस बात की। मैं लट्टू से पूछूँ? खबरदार। अरे, जब हम लाल साहब के ही आदमी हैं तो क्यों न मिलके काम करें? यूँ कामयाबी की ज़्यादा गारंटी होगी। सोचते हैं, इस बाबत कहीं तन्हाई में चलकर। तब तक चुप रहो। फौजी खामोश हो गए। वली ने अगले चौराहे से वैन को दाएँ बारह खंबा रोड पर मोड़ा। भीतर लट्टू है। कुछ क्षण बाद अली फिर दबे स्वर में बोला। हाँ। फौजी बोला। धीरे धीरे। हाँ। फौजी फुसफुसाए। हथियार क्या है उसके पास? स्टेनगन। यानी कि उसकी मर्ज़ी कॉल को पीछे वहीं भून डालने की थी? उसके ऑफ़िस से बाहर निकलते ही? हाँ। इतनी दिलेरी? फौजी शान से हंसा। बच निकलते अली बोला। शर्तिया। लोगों को सूझता तक नहीं कि गोलियों की बाढ़ किधर से आई थी। यूँ तो कई बेगुनाह भी मारे जाते। वो तो है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम बोलो, पड़ता है। तेरे पास क्या हथियार है? रिवाल्वर है। विलायती। दो उंगलियों से थाम के रिवाल्वर निकाल। फौजी ने अपने कपड़ों के भीतर से कहीं से रिवाल्वर बरामद की जो कि अली ने फ़ौरन अपने अधिकार में कर ली। वैन मंडी हाउस का विशाल राउंड अबाउट पार कर चुकी थी और अब सिकंदरा रोड के सिरे से बाएँ तिलक ब्रिज को घूम रही थी। कहाँ जा रहे हो, भाई लोगों, फौजी बोला। श, शकली गुर्राया खामोश। आई टी पोप के चौराहे से वैन दाएँ घूमी और फिर विकास मार्ग पर दौड़ चली। कोई दो फरलांग आगे जो ही इंदिरा गांधी स्टेडियम के पहलू से नीचे को उतरती घुमावदार सड़क आई तो एकाएक वली ने वैन को वाहनों की भीड़ से निकालकर उस तन्हा अंधेरी सड़क पर डाल दिया। वली की उस हरकत ने वैन के पीछे लगे लूथरा को गड़बड़ा दिया। वैन के यूँ बाएँ घूम जाने की वो कतई उम्मीद नहीं कर रहा था। नतीजतन जैसे एकाएक वैन मुड़ी, वैसे एकाएक वो अपनी मोटरसाइकिल उसके पीछे ने मोड़ पाया। ट्रैफ़िक के बहाव में फंसी मोटरसाइकिल उसे सीधे ही चलाए रखनी पड़ी।
वो बौखला गया। आगे काफी दूर तक दोहरी सड़क के बीच की ऊंची पटड़ी में कोई ब्रेक भी नहीं था जहां से कि यू टर्न लेकर वो वापस लौट पाता। तब उसने अपने पुलसिए होने का नाजायज फायदा उठाया। उसने मोटरसाइकिल को वापस घुमाया और वन वे ट्रैफिक में उसे उल्टा चलाता हान बजाता उस सड़क पर वापस पहुंचा जिधर वैन गई थी। उसे दूर दूर तक कहीं दिखाई न दी। वैन राजघाट पावर हाउस की ओर जाती उस सड़क के मध्य में पहुंची तो वली ने उसे दाएं उधर मोड़ दिया जिधर जमुना की ओर जाती एक टूटी फूटी उबड़-खाबड़ सड़क थी। उस सड़क पर रोशनी का कोई साधन नहीं था। पीछे बड़ी सड़क से ही प्रतिबिंबित होकर थोड़ी बहुत रोशनी वहां पहुंच रही थी जो कि न होने के बराबर थी। इस सड़क के एक पहल में एक टूटी फूटी चारदीवारी थी जिसके भीतर कभी एक मोटर मैकेनिक वर्कशॉप चला करती थी। चारदीवारी का टीन का बना टूटा फूटा सा फाटक एक ओर पड़ा था जिसके ऊपर से गुजारकर वली ने वैन को चारदीवारी के भीतर दाखिल किया। भीतर कई तरह के कबाड़ और टूटी फूटी गाड़ियों के जंग लगे खोलों के अलावा कुछ नहीं था। वली ने भीतर ले जाकर वैन रोकी। अली वैन से बाहर कूदा। तब उसके हाथ में फौजी की रिवाल्वर थी। अपनी रिवाल्वर उसने अपनी जेब में रख ली थी। रिवाल्वर के इशारे से उसने फौजी को नीचे उतरने को कहा। फौजी नीचे उतरा। वी भी उसी के पीछे वैन से बाहर निकला। उसने भी अपनी रिवाल्वर निकालकर हाथ में ले ली थी। तीनों वैन के पिछवाड़े में पहुंचे। तूने अली फौजी के कान में बोला, लट्टू को बाहर बुलाना है। इरादे क्या हैं तुम लोगों के? फौजी सशंक स्वर में बोला, नेक है। न होते तो तुझे शूट कर देते और वैन को आग लगा देते। वो बाहर न निकलता तो भीतर झुलस के मर जाता। क्या समझा? फौजी खामोश रहा। उसके चेहरे पर आश्वासन के भाव न आए। बाहर बुला। फौजी को वैन के दरवाजे के सामने खड़ा करके दोनों वैन के दोनों पहलुओं की ओट में दाएं बाएं हो गए। फौजी उच्च स्वर में बोला, लट्टू क्या है? भीतर से लट्टू की आवाज आई। बाहर निकल। क्यों? निकलेगा तो मालूम पड़ेगा न। हम करजन रोड वापस पहुंच गए। फौजी ने अली की ओर देखा।
अली ने इनकार में सिर हिलाया। दरवाज़ा थोड़ा सा भी खुलता तो लट को मालूम हो जाता कि वो रोशनियों से जगमगाती करजन रोड पर नहीं थे। दरवाज़ा बिना खोले भी ये बात समझ सकता था क्योंकि वहाँ करजन रोड पर से अपेक्षित वाहनों का या किसी और प्रकार का शोर नहीं था। नहीं, फौजी बोला। तो फिर? हम कहीं और हैं। तू बाहर निकल, खामोशी। अबे, निकल रहा है कि नहीं? नहीं। अबे फौजी, ये क्या तू मुझे करिस्तान में ले आया है? जाके वैन की ड्राइविंग सीट पर बैठ और ऐसी जगह लेके चल जहां रोशनियों का और ट्रैफिक का एहसास हो। दोनों भाइयों की आपस में निगाह मिली। राधा नहीं था जितना वो उसे समझ रहे थे। सुन रहा है? लट्टू बोला। सुन रहा हूं। फौजी बोला। तो जवाब क्यों नहीं देता? अली उसके करीब आकर उसके कान में फुसफुसाया। गाड़ी बिगड़ गई है। फौजी बोला, अपने आप चलती चलती रुक गई है। तू देख निकल के। तू कहाँ है? पिछले दरवाजे के सामने। वहीं रहना। दरवाजे पर ऐसी आहट हुई जैसे वो खोला जाने लगा हो। दोनों भाई सतर्क हो गए। उनकी निगाहें दरवाजे पर टिक गईं। वैन के बाएं पहलू की आयताकार खिड़की का काउंटरनुमा ढक्कन धीरे धीरे बाहर को खुलने लगा। तभी दूर चारदीवारी के टूटे फाटक पर एक हेडलाइट चमकी। उस हेडलाइट की वजह से ही बाएं पहलू में मौजूद अली की जान बची। अकस्मात हुई रोशनी से अचकचाया वो फाटक की दिशा में घूमा तो उसे वैन की खिड़की का उठता हुआ ढक्कन और उसमें से बाहर झांकती स्टेनगन की नाल दिखाई दी। उसने तत्काल स्वयं की जमीन पर गिरा दिया। स्टेनगन से निकली गोलियों की बाढ़ उसके सिर पर से गुजरी। कच्ची सड़क पर बचे वैन के टायरों के निशानों का अनुकरण करता उसी क्षण वहां पहुंचा लूथरा फाटक पर ही ठिठक गया। उसने हेडलाइट ऑफ कर दी और आंखें फाड़ फाड़ कर सामने देखने लगा। वहां हो रही गोलीबारी की किस्म को वो पहचानता था और जानता था कि आगे बढ़ना मौत को दावत देना था। बिजली की फुर्ती से कलाबाजी खाकर वैन के नीचे घुस गया। वो वैन के नीचे से परली तरफ पहुंचा। उसने वहां मौजूद अली को बाह से पकड़कर पीछे घसीटा और दबे पाव हकबकाए से फौजी के पीछे पहुंचा। फौजी की ओट लिए लिए उसने उसे आगे को धक्का दिया तो वो आगे को लड़खड़ाया और फिर वैन के पीछे से निकलकर आगे खुले में जाकर ठिठका।
अंधेरे में किसी एक सूरत को पहचान पाने में अक्षम लट्टू ने गोलियों की बाढ़ उसकी तरफ झोंक दी। अली ने फायर किया। गोली लट के चेहरे से टकराई। उसके मुंह से एक चीख निकली और स्टेनगन उसके हाथ से निकल गई। अली ने ताक कर एक और फायर किया। पके फल की तरह वैन की खिड़की में से स्टेनगन के पीछे जमीन पर टपका। फिर मुकम्मल सन्नाटा छा गया। दोनों भाई झिझकते हुए लट्टू के करीब पहुंचे। अली ने पांव की ठोकर से उसके जिस्म को टहोका। कोई हरकत न हुई। वैसा ही मुआयना वली ने फौजी का किया। दोनों मर चुके थे। तभी दूर फाटक पर हेडलाइट फिर चमकी तो उन दोनों तवज्जो दोबारा उधर गई। दोनों ने असमंजपूर्ण भाव से उधर देखा। मोटरसाइकिल है, एकाएक वली बोला। अली ने सहमति में सिर हिलाया और बोला, सवार अकेला है। फिर क्या बात है? फूट गया तो वैसे ही पिंड छूट जाएगा, करीब आया तो देख लेंगे। होगा कौन? कोई पुलसिया मालूम होता है। वर्दी में। अली खामोश रहा। दोनों बड़े सब्र के साथ उस अप्रत्याशित आगंतुक के अगले कदम की प्रतीक्षा करते रहे। अपनी वर्दी की धौंस में लूथरा ने हिम्मत की। उसने मोटरसाइकिल को फिर स्टार्ट किया और हेडलाइट को हाई बीम में लगा दिया। तीखी रोशनी दोनों भाइयों पर पड़ी तो उन्होंने तत्काल वैन की ओट ले ली। मोटरसाइकिल करीब आने लगी। पुलसिया है, वली फुसफुसाया रॉयल एनफील्ड पर। ये एक हाथ से संभलने वाली मोटरसाइकिल नहीं। अली बोला, जब तक उसके हाथ हैंडल पर है तब तक हथियार नहीं निकाल सकता। मोटरसाइकिल रुकते ही हमने उस पर टूट पड़ना है। वली ने सहमति में सिर हिलाया। मोटरसाइकिल करीब पहुंची। वो अभी पूरी तरह से गतिशून्य हुई भी नहीं थी कि दोनों भाई लूथरा के दाएं बाएं पहुंच गए। दोनों की रिवाल्वरें लूथरा की तरफ तन गई। लूथरा ने इंजन बंद किया लेकिन हेडलाइट जलते रहने दी। उसने सामने का नजारा किया। वैन में कौन है? फिर वो बोला। कोई नहीं, अली बोला।
यही था वली बोला जो स्टेनगन के ऊपर मरा पड़ा है। कॉल कहाँ है? दोनों भाई चौंके। उन्होंने हैरानी से लूथरा की तरफ देखा। कौन कॉल? फिर वली बोला। जिसके कि तुम बॉडीगार्ड हो। दोनों फिर चौंके। कोई खास पुलिसिए हो जनाब? अली बोला। हाँ। लूथरा मोटरसाइकिल से उतरता हुआ बोला, खास ही हूँ। लूथरा। एकाएक अली अपने भाई की तरफ देखता हुआ बोला, सब इंस्पेक्टर। मंदिर मार्ग थाने का। सुबह साहब के घर आया था। वली बोला। जल्दी पहचान लिया, लूथरा व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। जल्दी कहाँ पहचान लिया? वली खेदपूर्ण स्वर में बोला, देर से पहचाना। आते ही पहचानना चाहिए था। मैंने भी पहचान लिया है तुम्हें। तब दोनों भाइयों की रिवाल्वरें और मजबूती से लूथरा की ओर तन गई। रिवाल्वरों की परवाह किए बिना लूथरा ने आगे बढ़कर वैन में झांका। तो कौन यहाँ नहीं है? वो घूमकर बोला। कोई जवाब न मिला। माजरा क्या है? ये स्टेनगन वाला अली बेहिचक बोला, उग्रवादी है जो अपने इस दूसरे साथी के साथ कनाट प्लेस में कोई बड़ी वारदात करने की फिराक में था। हुजूर को इन पर शक गया। इनको भी पता लग गया कि ये हुजूर की तवज्जो में ये थे, इसलिए ये इस वैन पर सवार होकर वहां से भाग खड़े हुए। कमाल की बहादुरी दिखाते हुए हुजूर ने इनका यहाँ तक पीछा किया और फिर अपनी जान की परवाह किए बिना हुजूर इनसे भिड़ गए। नतीजतन हुजूर की गोलियों से स्टेनगन वाला मारा गया और स्टेनगन वाले की गोलियों से उसका अपना साथी मारा गया। मेरी गोलियों से? लूथरा की भवें उठीं। अली उसके करीब पहुंचा। रिवाल्वर लूथरा पर ताने ताने उसने उसके होलस्टर में से उसकी सर्विस रिवाल्वर निकाल ली और फिर उसकी सारी गोलियां लट की लाश में झोंक दी। उसने रिवाल्वर को रूमाल निकालकर पोंछा और उसे वापस लूथरा को थमा दिया। आपको गोलियों से? वो पूरे विश्वास के साथ बोला। तो ये पट्टी पढ़ाना चाहते हो तुम लोग मुझे? लूथरा कर्कश स्वर में बोला। हुजूर की जय जयकार हो जाएगी। अली बोला, बहुत ऊपर तक नाम होगा हुजूर का, तंबो और तारीफों से रूठ जाएंगे हुजूर। और अगर मैं ये पट्टी न पढ़ूं तो?
नाम तो आपका फिर भी होगा, बल्कि और भी ज्यादा होगा। अली सहज भाव से बोला। उसने फौजी वाली रिवाल्वर को नाल लूथरा की छाती पर टिका दी। कल सारे शहर में हुजूर का चर्चा होगी कि कैसे हुजूर फर्ज की राह पर कुर्बान हो गए। मरे लेकिन मार के मरे। लूथरा के प्राण कांप गए। साले, प्रत्यक्षत वो कड़का धमकी देता है। अली ने रिवाल्वर का कुत्ता खींचा। कुत्ता खींचे जाने की आवाज नगाड़े की चोट की तरह उसके जेहन में पड़ी। उससे भी ज्यादा जोर से उसका दिल धड़का। ठीक है, ठीक है, वो खोखले स्वर में बोला। पॉन्ट। अली ने रिवाल्वर लूथरा की छाती पर से हटा ली। असल माजरा क्या है? लूथरा बोला। किसी ने उत्तर न दिया। अरे कुछ तो बको। छाती से रिवाल्वर हटे ही लूथरा में फिर दिलेरी आने लगी। कौल को मारना चाहते थे ये लोग। अली ने सहमति में सिर हिलाया। है कौन ये? पहचानते हो इन्हें? अली ने इनकार में सिर हिलाया। ये गुरबख्शलाल के आदमी हैं। अली ने अनभिज्ञता से कंधे उचके। अगर ये कौल को मारना चाहते थे तो ये गुरबख्शलाल के ही आदमी होंगे। अली खामोश रहा। तुम में से किसी ने पहले इन्हें एक काले शीशों वाली काली एम्बेसडर में भी देखा था? नंबर डी आई एफ सात हजार सात सौ अड़तालीस। अली का सिर सहमति में दिलने ही लगा था कि उसने देखा उसका भाई उसे बड़े चेतावनी पूर्ण भाव से घूर रहा था। वली संभला। उसने आंखों ही आंखों में अपने भाई को आश्वासन दिया कि वो उसकी ये मंशा समझ गया था कि उन्होंने उस पुलसिए से उतनी ही बात करनी थी जितनी के बिना गुजारा नहीं था। जवाब दो भाई, लूथरा उतावले स्वर में बोला। दोनों भाइयों के सिर एक साथ इनकार में हिले। हो कौन तुम लोग? कोई जवाब न मिला। अरे कम से कम नाम तो बोलो अपने। चुप्पी। ये तो बको कि अब तुम लोग क्या करोगे? हमने तो जो करना था कर दिया। अली बोला, अब सवाल तो ये है कि हुजूर क्या करेंगे? मैं क्या करूंगा? लूथरा वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, वो तो तूने मेरी रिवाल्वर स्टेनगन वाले के जिस्म में खाली करके ही तय कर दिया है। अब और क्या करूंगा मैं? वैसा ही कुछ करूंगा जैसा तुम लोग चाहते हो। शुक्रिया। फूटो अब।
वहां से टलने से पहले अली ने अपने हाथ में थमी रिवाल्वर को अच्छी तरह से रूमाल से पोंछा और उसे ले जाकर जमीन पर मरे पड़े फौजी के दाएं हाथ में फंसा दिया। फिर दोनों भाई वैन की ओर बढ़े। उधर कहाँ? लूथरा बोला, वैन कैसे ले जा सकते हो? सिर्फ बाहर तक ही लेके जाएंगे। अली बोला, आप वापस ले आइएगा, पैदल जाओ, हमने पीठ पर गोली नहीं खानी। अरे मेरी रिवाल्वर तो खाली कर दी तूने। बोला न, हमने पीठ पर गोली नहीं खानी। सालो। लूथरा खोखली हंसी हंसा, किसी बड़े पहुंचे हुए उस्ताद के शागिर्द लगते हो। बिना उत्तर दिए दोनों भाई वैन में सवार हो गए। फिर वली ने वैन को फाटक की ओर दौड़ा दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। आठ बजे विमल कनाट प्लेस की अंडरग्राउंड पार्किंग वहां पहुंचा जहां पिछले रोज उसने पिपलोनिया की काली एम्बेसडर खड़ी देखी थी। एम्बेसडर वहां मौजूद नहीं थी। काली एम्बेसडर। वो बंद जीप में अपने साथ आए अलीवली से बोला, नंबर डी आई ए सात हजार सात सौ छियासठ। पार्किंग की तीनों मंजिलों पर तलाश करनी है। हम तीनों एक एक मंजिल देखते हैं। दोनों भाइयों ने सहमति में सिर हिलाया। तलाश आरंभ हुई। पंद्रह मिनट बाद वे बंद जीप के करीब जमा हुए। पिपलोनिया की काली एम्बेसडर अंडरग्राउंड पार्किंग कहीं नहीं थी। इसका क्या मतलब था? विमल ने मन ही मन सोचा, वो कार को कहीं और खड़ी कर आया था या वहां आके कार ले जा भी चुका था। दूसरी बात की संभावना उसे कम लगी। तब तक सिर्फ सवा आठ बजे थे। पिपलोनिया के पिछले कारनामे बताते थे कि शाम ढलते ही इतनी जल्दी वो अपना अभियान नहीं शुरू कर देता था। अगर उसने पार्किंग की जगह बदल दी थी तो घर से ही उसके पीछे लगकर नई जगह पहुंचा जा सकता था। वो मॉडल टाउन पहुंचे। वहां पिपलोनिया की कोठी बंद थी और उसके सामने से उसकी नीली फिएट नदारद थी। इतने बड़े शहर में पिपलोनिया को तलाश कर पाना असंभव कृत्य था, फिर भी विमल ने अगले दो घंटे ऐसी कई जगहों के चक्कर काटने में बर्बाद किए जो कि पिपलोनिया का संभावित कार्यक्षेत्र हो सकती थी। नतीजा सिफर निकला। पौने ग्यारह बजे उसने पिपलोनिया की कोठी का फिर चक्कर लगाया। फिएट नदारद, पिपलोनिया नदारद। तब विमल का लोटस क्लब का चक्कर लगाने का मन बना।
पिछली रात वहां की बारमेड मोनिका उससे बहुत प्रभावित हुई थी और अब विमल के मन में मोनिका को मोहरा बनाकर गुरबख्शलाल तक पहुंचने का ख्याल करवटे बदल रहा था। बंद जीप लोटस क्लब के सामने पहुंची। मैं क्लब के भीतर जाना चाहता हूं, विमल बोला। दोनों भाइयों ने सहमति में सिर हिलाया। अकेला? दोनों ने तत्काल इनकार में सिर हिलाया। वजह? दोनों चुप रहे। देखो, विमल ने समझाया, ये ठीक है कि ये गुरबख्शलाल काठिया है, लेकिन साथ ही ये एक पब्लिक प्लेस भी है। एक हाई क्लास नाइट क्लब है ये, जो कि रात के इस वक्त मेहमानों से खचाखच भरी होती है। ऐसी जगह में अव्वल तो खास मेरी तरफ किसी की तवज्जो नहीं जाएगी, जाएगी तो वो लोग यहाँ मेरे पर हाथ डालकर अपना धंधा चौपट नहीं करना चाहेंगे। आपके लिए वो धंधा चौपट हो जाने का रिस्क ले सकते हैं, वली मोहम्मद बोला। ऐसा रिस्क वो तुम्हारे साथ होने पर भी ले सकते हैं। विमल तनिक अप्रसन्न स्वर में बोला, जो लोग एक आदमी को संभाल सकते हैं वो तीन को भी संभाल सकते हैं। देखेंगे, अली दबे स्वर में बोला। कैसे देखोगे? तुम्हारे पास तोप है? अली खामोश रहा। तो फिर हम साथ जाएंगे, वली दृढ़ स्वर में बोला। ठीक है, पहले मुझे जाने दो, तुम लोग पांच मिनट बाद आना। दोनों भाइयों को प्रतिवाद में मुंह खोलता पाकर विमल जल्दी से बोला, अब वक्त नहीं, पांच मिनट कोई तबाही नहीं आ जाएगी। लेकिन अरे कमबख्तो, क्यों मेरा इमेज एक ऐसे बुज़दिल आदमी जैसा बनाना चाहते हो जो कि बॉडीगार्डों में सैंडविच होकर ही कहीं आ जा सकता है? हमें मामू का हुक्म है, जहां जाना है आपके साथ जाना है। मामू? विमल सकशकाबा मुबारक अली तुम्हारा मामू है। हाँ। सगा? हाँ। विमल ने गहरी सांस ली। कैसा जानिसार आदमी था मुबारक अली, जो उसकी सलामती की खातिर अपने सगे भांजों की जानों को जोखम हुए था, और वो भी विमल को बिना ये जताए कि वो लड़के उसके सगे भांजे थे। पांच मिनट में कुछ नहीं होता। प्रत्यक्षता विमल बोला, पांच मिनट बाद आना। कहना मानो। लेकिन क्यों? वली बोला।
साथ जाने से मेरी वजह से तुम्हारी भी शिनाख्त हो जाएगी। बिना मेरे साथ जुड़े मेरे पर निगाह रखोगे तो मेरी बेहतर हिफाजत कर सकोगे। दूसरे जिससे मैंने मिलना है, वो मुझे अकेला न पाकर हो सकता है मेरे से कतराने लगे। वली ने अली की तरफ देखा। ठीक है। अली बोला, पाँच मिनट, लेकिन एक सेकंड भी ऊपर नहीं। मंजूर। विमल जीप से निकला और आगे बढ़कर क्लब में दाखिल हुआ। क्लब में पिछली रात जैसी ही लगभग रौनक थी। वो बार पर पहुंचा। मोनिका वहां नहीं थी। वो उस घड़ी वहां मौजूद बारमेड से मोनिका की बाबत सवाल करने ही लगा था कि एकाएक बार के पहलू में बना बंद दरवाजा खुला और उसमें से निकलती मोनिका उसे दिखाई दी। उस घड़ी वो अपनी बारमेड वाली लो ब्लाउज और हाई स्कर्ट वाली ड्रेस के स्थान पर एक डेनिम की टाइट जीन, काली स्कीवी और चमड़े की जैकेट पहने थी और चेहरे पर बारमेड वाले खिलंदड़ेपन की जगह बहुत जिम्मेदारी के भाव थे। वो बिना दाएं बाएं देखे एड़ियां ठकठकाती वहां से बाहर चल दी। उसकी बदली हुई पोशाक और उसके हाव भाव साफ बता रहे थे कि कम से कम उसी रात वो वहां नहीं आने वाली थी। यस सर, बारमेड बोला, May I have your order sir. Later, Vimal बोला और घूमकर बाहर को चल दिया। वो क्लब से बाहर निकला तो उसने मोनिका को क्लब प्रवेशद्वार के सामने ही खड़ी एक सफ़ेद एन ई एक सौ अठारह में बैठते देखा, जिसकी ड्राइविंग सीट पर एक वर्दीधारी शोफर बैठा दिखा दे रहा था। मोनिका के पीछे कार में सवार होते ही शोफर ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। विमल लपक कर बंद जीप के पास पहुंचा। वो जल्दी से जीप से सवार हुआ और बोला, उस सफ़ेद गाड़ी के पीछे चलो। ड्राइविंग सीट पर बैठे वली ने तत्काल जीप आगे बढ़ाई। सफ़ेद गाड़ी मंथर गति से चलती हुई कनाट सर्कस की वृत्ताकार सड़क पर आगे बढ़ती रही। वली बहुत सावधानी से और बहुत समझदारी से जीप उसके पीछे लगाए रहा। आखिरकार सफ़ेद कार मिंटो रोड पर स्थित बहुखंडीय इमारत के सामने रुकी। कार के रुकते ही मोनिका बाहर निकली और इमारत में दाखिल हो गई। पीछे जा, विमल जल्दी से बोला। अली जीप से निकला और आगे बढ़ा।
सफेद कार वहां से वापस लौट गई। प्रत्यक्षता वो कार मोनिका को वहां छोड़ने के लिए ही आई थी। विमल ने पाइप सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर बाद अली वापस लौटा। छठी मंजिल के एक फ्लैट में गई है। वो बोला उसने फ्लैट का दरवाजा चाबी लगाकर खोला था। यानी कि विमल बोला वो एक खाली फ्लैट में दाखिल हुई है, ऐसा ही मालूम होता है। गुड। विमल जीप का दरवाजा खोलता हुआ बोला, मैंने इसी लड़की से मिलना था। अच्छा है कि वो यहाँ अकेली है। वो बाहर निकलकर इमारत की तरफ बढ़ा तो अली उसके साथ हो लिया। वली पीछे जीप में ही बैठा रहा। लिफ्ट द्वारा विमल और अली छठी मंजिल पर पहुंचे। उस मंजिल पर दो ही फ्लैट थे जिनके प्रवेश द्वारा एक दूसरे के आमने सामने थे। अली ने बाईं ओर के बंद दरवाजे की तरफ इशारा किया। विमल सहमति में सिर हिलाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा। अली सीढ़ियों के दहाने के करीब सरक गया। वहां से वो दरवाजे को देख सकता था, लेकिन दरवाजा खुलने पर उसमें से उसे नहीं देखा जा सकता था। विमल ने दरवाजे के सामने पहुंचकर काल बैल बजाई। बिना किसी सवाल के दरवाजा तत्काल खुला, जो इस बात का सबूत था कि इतनी रात गए भी वहां किसी का आगमन अपेक्षित था। फिर चौखट पर जिस पोशाक में मोनिका प्रकट हुई उससे ये भी जाहिर हो गया कि आगंतुक को वहां से क्या हासिल होने वाला था। किसी विलायती सेंट में रचीपसी मोनिका गुलाबी रंग की एक बहुत ही झीनी नाइटी पहने हुए थी। मेहंदी के रंग के अपने खोल लिए हुए थे जो कि उसके चेहरे पर बिखरे उसके गुलाबी गालों से अटखेलियां कर रहे थे। उसके होठों पर ऐसी आवाहन भरी मुस्कराहट खेल रही थी किसी नौजवान औरत के चेहरे पर उसने पहले कभी नहीं देखी थी। विमल पर निगाह पड़ते ही सबसे पहले उसके होंठों से मुस्कराहट ही गायब हुई। फिर मुकम्मल सेक्स अपील यूं बुझी जैसे बिजली का स्विच ऑफ कर देने से रोशनी बुझ जाती है। हल्लो, विमल मुस्कराता हुआ बोला। कौन हो तुम? वो बड़े रुक्ष स्वर में बोली। दोस्त। कौन दोस्त? किसके दोस्त? घंटी क्यों बजाई? कौन हो तुम? बल्ले, एक ही सांस में इतने सवाल? मोनिका ने उसके मुंह पर दरवाजा बंद करने की कोशिश की।
विमल ने चौखट में पांव अटकाकर ऐसा करने से उसे जबरन रोका। ये क्या बदतमीजी है? वो क्रोधित स्वर में बोली। क्या बात है? विमल बोला, क्लब में ड्यूटी पर ही अच्छा अच्छा पेश आदि हो। वहां तो मेरी असली सूरत देखने को मरी जा रही थी, अब दिखाई दे रही है असली सूरत तो ऐसे दिल तोड़ने वाले तरीके से पेश आ रही हो। स्वीट हार्ट, पहले से टूटा दिल ये नया झटका कैसे बर्दाश्त करेगा? वो सबकाई। उसने दरवाजे का पल्ला छोड़ दिया और गौर से विमल की ओर देखा। विमल बड़े डिफेंसलेस अंदाज से मुस्कराया। तुम वो अनिश्चित सी बोली, तुम। विमल। सूटिंग वाला। तुम वो विस्फारित नेत्रों से उसे देखती हुई बोली, तुम वो आदमी हो? पहले यकीन दिलाया कि मैं दाढ़ी बिना खूबसूरत गूंगा, अब जबकि मैं दाढ़ी के बिना सामने खड़ा हूं तो पहचानती नहीं हो। तुम वही आदमी हो। विमल। शुक्र है पहचाना तो। यहां कैसे आ गए? तुम्हारे पीछे पीछे चला आया। क्या मतलब? मैं लोटस क्लब पहुंचा था तो तुम वहां से निकल रही थी। मैंने आवाज दी तो तुमने सुनी नहीं, सो पीछे पीछे यहां चला आया। तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था। क्यों? उसने उत्तर न दिया। वो कुछ क्षण बेचैनी से पहलू बदलती रही और फिर बोली, अब चाहते क्या हो? क्या बात है? विमल शिकायत भरे स्वर में बोला, तमाम बातें चौखट पर खड़े खड़े ही होंगी? हाँ, बल्कि होंगी ही नहीं। तुम जाओ यहां से, बड़ी बेमुरव्वत हो। कल क्लब में तो आसमान पर चढ़ा दिया मुझे, राजा इंदर बनाने में कसर न छोड़ी। अब ऐसे पेश आ रही हो जैसे मेरी सूरत से बेजार हो। कल आओ आओ, आज जाओ जाओ। ये क्या बात हुई? तुम पागल हो, बात को समझते नहीं हो। कौन सी बात नहीं समझता मैं? तुम्हें मेरे पीछे यहाँ नहीं आना चाहिए था। तुम जानते नहीं हो तुम कहाँ पहुंच गए हो। तुम्हारा एक सेकंड भी और यहाँ ठहरना खतरनाक साबित हो सकता है। मेरे लिए? तुम्हारे लिए भी और मेरे लिए भी। तुम खुद तो मरोगे ही, साथ में मुझे भी मरवाओगे। कौन मारेगा मुझे? वो जिसकी जगह ये जगह है। किसकी जगह है? ये तुम्हारा घर नहीं है।
पागल हुए हो। मैं एक मामूली बारमेड। इतना शानदार फ्लैट में सात जन्म अफोर्ड नहीं कर सकती। मुझे क्या पता ये कितना शानदार फ्लैट है। मैं तो फ्लैट से बाहर खड़ा हूँ। मैं तुम्हें भीतर नहीं बुला सकती। मैं यहाँ चौखट पर भी तुम्हारे करीब नहीं खड़ी हो सकती। वो बस आता ही होगा। कौन? नाम तो लो उसका। गुरबख्शलाल। तुम्हारा बास? हाँ। ये फ्लैट उसका है? हाँ। तुम यहाँ क्या कर रही हो? इतने सीधे तो नहीं लगते हो कि इतना भी न समझ सको। वक्त देखो, मुझे देखो, मेरी पोशाक देखो और सोचो। ओ, बड़ी लंबी ओ की? विमल खामोश रहा। अब कोई फिल्मी डायलॉग न बोलना कि तुमने मुझे क्या समझा था और मैं क्या निकली। तुमने मुझे कुछ भी समझा हो, मैं वो ही हूँ जो मैं हूँ। बारमेड, गुरबख्शलाल की मुलाजिम, उसकी प्रॉपर्टी, एक बिकी हुई औरत। कोई और हकीर नाम देना चाहो तो वो भी कबूल। मैं कौन सा आसमान से उतरा हूँ? कोई उन्नीस बीस का फर्क हो तो हो, वरना मैं खुद ऐसा हूँ। कैसे हो? चोर, डकैत, खूनी, इश्तिहारी मुजरिम। सच कह रहे हो? हाँ। तभी तो कल कहा था कि खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। मिल बैठेंगे, लेकिन अभी नहीं, आज नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ से जाओ। मैं जाने के लिए नहीं आया। बंदा जहाँ पहुँच गया पहुँच गया। अरे क्यों अपनी जान के दुश्मन बने हो? गुरबख्शलाल ने यहाँ तुम्हें मेरे करीब भी देख लिया तो तुम्हारी खैर नहीं, मेरी भी या उसकी खैर नहीं। विमल ने जेब से रिवाल्वर की झलक दिखाई। ओ, मोनिका नेत्र फैलाकर बोली, तो ये इरादे हैं तुम्हारे? कोई एतराज? मुझे क्या एतराज होगा? मेरी तरफ से वो भैंसा कल मरता आज मर जाए, अगली सांस न आए कमीने को। ये तेवर है। हाँ, फिर तो मुझे तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करने के लिए यहाँ रुकना पड़ेगा। तुम तो यूँ कह रहे हो जैसे कोई मक्खी मसलने जैसा आसान काम हो। नहीं है। वो हँसी। मिस्टर, फिर वो गंभीरता से बोली, मक्खी तुम हो, वो नहीं। यहाँ कोई मक्खी की तरह मसला जाएगा तो वो तुम होगे। देखते हैं।
विमल बोला। उसने एकाएक मोनिका को पीछे धकेला और भीतर दाखिल हो गया। इससे पहले कि वो संभल पाती विमल ने दरवाजे को भीतर से बंद कर दिया था और उसके साथ पीठ लगाकर खड़ा हो गया। मोनिका के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। अब वो कंपित स्वर में बोली, मेरी मौत निश्चित है। क्यों? क्योंकि अब तुम्हारी मौत निश्चित है। पहले भी कहा तुमने। ठीक कहा। तुम क्या समझौते हो कि वो यहाँ अकेला आएगा, आके कालबेल बजाएगा, मैं दरवाजा खोलूंगी, वो भीतर दाखिल होगा और तुम उसे शूट कर दोगे? ऐसा नहीं होगा। विमल बड़ी मासूमियत से बोला। वो हंसी। हंस क्यों रही हो? क्योंकि समझ नहीं पा नहीं पा रही हूं कि तुम दिलेर ज्यादा हो या मूर्ख ज्यादा हो। जरा सोचो, इतना बड़ा गैंगस्टर, अंडरवर्ल्ड का इतना सुपर बास कहीं अकेला जाएगा? मिस्टर, वो जहां भी जाता है कम से कम आधी दर्जन बॉडीगार्ड साथ लेके जाता हूँ। यहाँ भी वो लावलश्कर के साथ आएगा। हाँ, जब वो यहाँ आता है तो पहले फ्लैट में उसके दो तीन बॉडीगार्ड साथ दाखिल होते हैं, जो कि फ्लैट को अच्छी तरह खंगाल कर तसल्ली करते हैं कि यहाँ कोई छुपा तो नहीं बैठा। कुछ समझे? समझा। अभी वो लोग यहाँ पहुंच जाएं तो तुम्हारी सारी दिलेरी धरी की धरी रह जाएगी। सुनो, ये फ्लैट गुरबख्शलाल की ऐशगाह है। ठीक। हाँ, तुम यहाँ उसकी ऐश के लिए मौजूद हो। कबूल? कबूल। यानी कि रात को गुरबख्शलाल जो कुछ यहाँ तुम्हारे साथ करेगा, अपने बॉडीगार्डों की निगरानी में करेगा। तुम्हारा बास जब तुम्हारे साथ हमबिस्तर होगा तो उसके बॉडीगार्ड पलंग के चारों ओर खड़े होकर नजारा करेंगे, जैसे अखाड़े के गिर्द खड़े होकर पहलवानों की कुश्ती का नजारा किया जाता है। स्टूपिड। तो फिर जब गुरबख्शलाल यहाँ होता है तो और कोई यहाँ नहीं होता। फिर क्या प्रॉब्लम है? फिर तो पहले पूरी बात सुनो। यूं पहले ही कूद कर किसी गलत नतीजे पर मत पहुंच जाओ। मैं सुन रहा हूँ। इस इमारत के इस फ्लोर पर दो ही फ्लैट हैं, एक ये और एक इसके सामने वाला। वो दूसरा फ्लैट भी गुरबख्शलाल का है। गुरबख्शलाल जब यहाँ आता है तो उसके सारे बॉडीगार्ड सामने वाले दूसरे फ्लैट में चले जाते हैं और जब तक गुरबख्शलाल यहाँ रहता है पलक भी झपकाए बिना इस फ्लैट की निगरानी करते हैं।
ओ, अभी आगे सुनो। इस फ्लैट में दाखिल होने का इस दरवाजे के अलावा जिसके सामने कि तुम खड़े हो और कोई रास्ता नहीं है। बॉडीगार्डों की निगाह इस दरवाजे पर न भी हो तो भी मैं रात के किसी वक्त जब भी गुरबख्शलाल घोड़े बेचकर सो चुका हो, किसी को भीतर घुसाने के लिए इस दरवाजे को नहीं खोल सकती। क्यों? क्योंकि दरवाजा बाहर से बंद होता है। गुरबख्शलाल गार्ड ऐसा करते हैं। उसी ने बाहर जाना हो तो? तो वो दूसरे फ्लैट में फोन करता है। ओ ओ, यहाँ से निकल भागना मुमकिन हो तो मैं ही साले मोटे भैंसे का रात को सोए सोए का गला काट दूं। विमल ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। कमीना ऐसे रोंदता है, एकाएक मोनिका की आवाज भर्रा गई, ऐसे गीले कपड़े की तरह निचोड़ता है, ऐसे बेइज्जत करता है। क्यों करवाती हो ऐसी दुर्गत? किसी शौक की खातिर तो नहीं करवाती। मिस्टर, जूता जिसके पाव में हो वो ही जानता है कि वो उसे कहाँ काटता है। मेरी अपनी मजबूरियां हैं, मेरी अपनी दुश्वारियां हैं, जिनकी कथा करने के लिए ये मुनासिब वक्त नहीं। बस समझ लो कि सलीब मेरे कंधों पर लदा है, उसे मैंने ही ढोना है। गुरबख्शलाल के हाथों रौंदा जाना, निचोड़ा जाना, बेइज्जत होना ही मेरी नियति है। मैं तुम्हें इस नियति से निजात दिला सकता हूँ। नहीं दिला सकते। मेरी नियति से तो मुझे खुदा भी नहीं निजात दिला सकता, क्योंकि मेरी नियति खुद उसी ने तो लिखी है। जो लिखता है वो ही मिटाता है। आप साजे आपे रंगे आपे नदरी करेग। उसने अपने गुनहगार बंदों का इम्तिहान ना होता है तो वो लिखता है। बंदे इम्तिहान में पास हो जाते हैं तो उसका लिखा खुद ही मिट जाता है। नियति तो अटल है। तो समझ लो कि तुम्हारी नियति जो कि अटल है, ये है कि बहुत जल्द तुम अपनी तमाम मुश्किलों से निजात पा जाओगी। कैसे? जादू के जोर से? जब होगा तो कोई जादू ही होगा, होगा नहीं तो लगेगा जरूर ऐसा लिखा है जैसे जादू हुआ हो। बड़ी रहस्यमय बातें कर रहे हो मिस्टर। विमल हौले से हंसा। हो कौन हो तुम? विमल। शूटिंग वाला। नाम तो हुआ, वैसे कौन हो तुम?
हूँ मैं तुम्हारे ही जैसा खुदा का एक गुनाहगार बंदा जो तुम्हारी ही तरह अपनी नियति से लड़ रहा है, जो अपने बनाने वाले से अपने गुनाह बख्शवाने का ख्वाहिशमंद है। चलो, फिलहाल मान ली मैंने तुम्हारी बात। अब भगवान के लिए यहाँ से चले जाओ, ये सोच के चले जाओ कि जो काम तुम करना चाहते हो, उसका होना नामुमकिन है। बाकी बातें फिर होंगी। कब? कहाँ? मोनिका ने उसके कोट की ऊपरी जेब से उसका साइन पेन निकला और उसका हाथ पकड़कर उस पर कुछ अंक घसीट दिए। ये यहाँ का टेलीफोन नंबर है। वो बोली, कल दोपहर बाद फोन करना। तब वो यहाँ होगा? उम्मीद नहीं। वो दोपहर तक चला जाता है। फिर भी होगा तो फोन तो हर हाल में मैं ही उठाती हूँ। मैं रॉन्ग नंबर कहकर फोन बंद कर दूं तो समझ लेना कि वो यहाँ है। फिर दूं एक घंटे बाद फोन करना। ठीक है। अब जाओ। जाता हूँ। एक बात बताओ। एक आखिरी बात बताओ। पूछो। धोखा तो नहीं दोगी? धोखा? गुरबख्शलाल की तारीफी निगाहों का हकदार बनने के लिए सब कुछ उसे कह तो नहीं डालोगी? मुझे फंसवा तो नहीं दोगी? तुम समझते हो यूं मुझे गुरबख्शलाल से कोई मेडल मिल जाएगा? मिल जाएगा। मेडल क्या, जो मांगोगी वो मिल जाएगा। कुछ ज्यादा ही तोप समझ रहे हो अपने आप को। तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दो। अगर मेरी धोखा की नीयत होगी तो तुम्हारे पूछ लेने भर से मैं इस बात को अपनी जुबानी कबूल कर लूंगी। अपनी गलत नीयत को को कबूल कर लेता है ऐसे? नहीं। जब ये बात समझते हो तो क्यों एक बेमानी सवाल पूछते हो? बात तो ठीक है तुम्हारी, लेकिन फिर भी न जाने क्यों मुझे लगा रहा है कि तुम मुझे झूठा या फरेबी जवाब नहीं दोगी। ऐसा है तो सुन लो मेरा जवाब। मेरी जान पर भी आ बनी तो मैं तुम्हें धोखा नहीं दूंगी। शुक्रिया। अब जाओ। विमल जाने को घूमा। उसने दरवाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। ठहरो। विमल ठिठका और मोनिका की ओर वापस घूमा। मोनिका रेशम की गठरी की तरह उस पर ढेर हो गई। उसके नौजवान जिस्म की तपिश विमल को अपना जिस्म झुलसाती लगी। उसकी लंबी गोरी बाहें विमल के गले का हार बन गई और उसके गुलाब की पंखड़ियों जैसे होंठ विमल के होठों पर चस्पा हो गए।
फिर जैसे एकाएक वो उससे लिपटी थी, वैसे ही एकाएक उससे अलग हो गई। क्यों? विमल हांफता हुआ बोला, क्यों किया? जी चाहा। वो धीरे से बोली, अंदर से आवाज उठी, दिल से ख्वाहिश जागी। ऐसा मेरी जिंदगी में पहले कभी नहीं हुआ। उसने एक आह भरी, अब जाओ। विमल फ्लैट से बाहर निकल गया। उसकी पीठ पीछे फ्लैट का दरवाजा बंद हो गया। Asterisk asterisk asterisk. साढ़े ग्यारह बजे के करीब हमेशा की तरह शहंशाह में सलोमी की चौंका देने वाली आइटम को घोषणा हुई और फिर सलोमी के मादक नृत्य के साथ तमाम मेजों पर कागजी मोमबत्तियां पहुंच गई। जो लोग वहां पहले भी आ चुके थे वो अपने वहां नए आए साथियों को फुसफुसाते हुए बताने लगे कि कैसे सलोमी अभी रिमोट कंट्रोल इस्तेमाल करेगी और तमाम मेजों पर पड़ी मोमबत्तियां गुलदस्ते बनती चली जाएंगी। विस्मित नए मेहमान कभी सलोमी को तो कभी सामने पड़ी मोमबत्तियों को देखने लगे। फिर बैंड के शोर शराबे के साथ लगभग नग्न सलोमी घूम घूम कर नाचते हुए रिमोट दबाना शुरू किया। नीम अंधेरे में रिमोट अपना काम करने लगा, लेकिन उस रोज कोई मोमबत्ती गुलदस्ता न बनी। उस रोज हर मोमबत्ती गुलदस्ते की तरह खुलने के स्थान पर एक मिनी फव्वारा बन गई और उसमें से एक तरल पदार्थ की फुहार चारों तरफ उड़ी जो मोमबत्ती पर झुके चेहरों पर पड़ी। एक मेहमान ने अपना नैपकिन अपने मुंह पर फिराकर वापस मेज पर रखा तो ये देखकर उसे सख्त हैरानी हुई कि सफेद नैपकिन एकदम काला लग रहा था। उसने मेज पर अपने साथ बैठे अपने साथियों के चेहरों पर निगाह डाली तो उसके छक्के छूट गए। अपने साथियों के चेहरे उसे यूं काले दिखाई दिए जैसे उन पर स्प्रे पेंट किया गया हो। बाकियों के साथ भी यही प्रतिक्रिया हुई। सब नैपकिन अपने चेहरों पर फिराने लगे, लेकिन जितना वो चेहरा को पोंछते थे उतना ही काला रंग और तरतीब से चेहरों पर हावी होता चला जाता था। हाल में खलबली मच गई। लोग जोर जोर से चिल्लाने लगे। सलोमी को अपना डांस क्लाइमेक्स से पहले ही रोक देना पड़ा। बैंड भी एकाएक बंद हो गया। फिर हाल की मध्यम बत्तियां तीखी हुई और वहां तेज रोशनी फैली। सलोमी ने आतंकित भाव से देखा कि हाल में मौजूद हर व्यक्ति के चेहरे पर कालिक की स्याह परत चढ़ी हुई थी जो पोंछने पर उतरना तो दूर, हल्की भी नहीं हो रही थी। वो चीखें मारती हुई स्टेज की ओर भागी। शहंशाह का मैनेजर सचदेवा दौड़ता हुआ हाल में पहुंचा।
जनाबे हाजरीन एकाएक हाल में एक ऊँची आवाज गूंजने लगी, आपके काले मुँह हफ्तों आपकी शहंशाह में हाजिरी के गवाह रहेंगे। हफ्तों जो कोई भी आपकी सूरतों पर निगाह डालेगा, बेहिचक कह देगा कि ये कल मुहा शहंशाह का ग्राहक है। इस जिल्लत से बचिए और अपने दोस्तों को भी बचाइए, क्योंकि आज के बाद जो कोई भी यहाँ कदम रखेगा, मुँह पर कालिक पुतवा के जाएगा। आवाज जैसे एकाएक हाल में गूंजी थी, वैसे ही एकाएक शांत हो गई। हाल में मरघट का सा सन्नाटा छा गया। कौन है? फिर सचदेवा के मुँह से निकला, कौन है ये? तू कौन है? एक ग्राहक कड़क कर बोला, मैं यहाँ का मैनेजर हूँ। ये अभी कौन बोला? मैनेजर। यही जिम्मेदार है हमारी फजीहत का। हाँ मारो साले को। सचदेवा के छक्के छूट गए। वो फौरन वहाँ से वापस भागा। फिर हाल में एकाएक जैसे प्रलय आ गई। पोर्टेबल पब्लिक एड्रेस सिस्टम का माइक लिए एक भारी पर्दे की ओट में मुबारक अली खड़ा था। कोहराम मचते ही उसने बड़े संतुष्टिपूर्ण भाव से गर्दन हिलाई और फिर पब्लिक एड्रेस सिस्टम को वहीं फेंक कर चुपचाप वहाँ से खिसक गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। आधी रात को लूथरा के घर में उसके फोन की घंटी बजी। उसने भुनभुनाते हुए फोन की तरफ हाथ बढ़ाया। यमुना किनारे वाली वारदात के सौ बखेड़ों से निपटकर साढ़े ग्यारह बजे वो घर पहुँचा था। थकाहारा वो बिस्तर के हवाले हुआ ही थी कि फोन बजने लगा था। हल्लो, वो उन्हीं ने स्वर में बोला, कौन? मैं ध्यानचंद बोल रहा हूँ। आवाज आई कंट्रोल रूम से। हाँ भाई ध्यानचंद, बोल। अभी कोई दस मिनट पहले धौला कुआँ के करीब हुई एक वारदात की खबर आई है। डीटीसी के रूट पर चलने वाली एक प्राइवेट बस के ड्राइवर और कंडक्टर। लूथरा उंगता सा रिसीवर कान से लगाए रहा। जो कुछ ध्यानचंद कह रहा था वो न उसकी समझ में आ रहा था और न वो उसे समझने की कोशिश कर रहा था। लेकिन खबरदार शहरी के किसी कारनामे की कोई खबर उसे फौरन हासिल होने की अब कोई अहमियत नहीं रह गई थी। यूँ उसका जो मकसद हल होना था वो पहले ही हल हो चुका वो था। सोहल उसके चंगुल में था। एक बार रकम हाथ लग जाए, लूथरा ने मन ही मन सोचा, फिर साले को गिरफ्तारी से भी नहीं छोड़ूँगा। फिर।
सरकारी इनाम भी झटक लूँगा और गुरबख्शलाल का घोषित इनाम भी। इतने बड़े इश्तिहारी मुजरिम को गिरफ्तार करने पर जो जय जयकार होगी वो अलग। वाह वाह हो जाएगी सारी दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर अजीत लूथरा की। कोई बड़ी बात नहीं कि हाथों हाथ ही इंस्पेक्टरी मिल जाए। स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के तौर पर उस वारदात की, जो कि ध्यानचंद उसे सुना रहा था, तहकीकात करने का जिम्मा लूथरा का था, लेकिन जिस थाने के इलाके में वारदात हुई होती थी वहां से उसके पास खबर आते आते आती थी, क्योंकि थाने वालों ने पहले ये निर्धारित करना होता था कि वो कोई आम वारदात थी या खबरदार शहरी का कारनामा था। यूं वारदात की अधिकृत खबर उसे कल दोपहर से पहले शायद ही मिल पाती। तब वो बड़े आराम से जाकर अपनी तफ्तीश कर सकता था। एकाएक उसने अनुभव किया कि ध्यानचंद चुप हो गया था। और वो बोला, और बस। जवाब मिला, ठीक है, शुक्रिया। और ध्यानचंद, जी साहब, अब आइंदा ऐसी किसी वारदात की मुझे फौरन खबर करने की कोई जरूरत नहीं। जैसा आपका हुक्म हो। शुक्रिया। लूथरा ने रिसीवर क्रेडल पर रखा और करवट बदलकर सो गया। Asterisk asterisk asterisk. Connaught Place के एक पब्लिक टेलीफोन से विमल ने सात दो एक सात एक एक छह पर फोन किया। शिवनारायण जी, उत्तर मिला तो वो बोला, हाँ। कीन? पिपलोनिया साहब। भाई बोला ना हाँ। कौन बोल रहे हो? विमल ने रिसीवर वापस रख दिया। फिर वो अली वली के साथ अंडरग्राउंड पार्किंग में पहुंचा। वहां पहले की ही तरह तीनों ने मिलकर पार्किंग के तीनों फ्लोर खंगाले। पिपलोनिया की डी आई ए सात सात छः छः नंबर वाली एम्बेसडर कार वहां कहीं नहीं थी। उसका साफ मतलब था कि उसने जानबूझकर पार्किंग की जगह तब्दील कर दी थी। अब उसकी एम्बेसडर इतने बड़े शहर में कहीं भी खड़ी हो सकती थी। अगले रोज सुबह सवेरे से ही पिपलोनिया की मुतवातर निगरानी कराने का निर्णय लेकर विमल ने वापस गोल मार्केट का रुख किया। चैप्टर दो। शनिवार 28 दिसंबर। उस रोज का अखबार केवल राजधानी में हुए ऐसे अपराधों की खबरों से भरा पड़ा था जिनमें से हर खबर की शहर के किसी खास आदमी के लिए खास अहमियत थी। उन खबरों में से जिसने अखबार के मुखपृष्ठ का सबसे महत्वपूर्ण स्थान घेरा हुआ था उसका शीर्षक था, दो संदिग्ध उग्रवादी हलाक।
खबर पुलिस के एक प्रवक्ता के बयान के हवाले से छपी थी कि कैसे उनके अजीत लूथरा नाम के एक सब इंस्पेक्टर ने beyond the call of duty उन उग्रवादियों पर संदेह करके उनका पीछा किया था और फिर जान की परवाह किए बिना दोनों को मार गिराया था। खबर के साथ कई तस्वीरें भी छपी थी। एक तस्वीर मौका वारदात की थी जिसमें केटरिंग वैन के पहलू में जमीन पर मरे पड़े दोनों कथित उग्रवादी दिखाई दे रहे थे। दो तस्वीरें उनके चेहरों के क्लोजअप थे जिनके माध्यम से पुलिस ने पब्लिक से उनकी शिनाख्त की अपील की थी। एक तस्वीर प्रेस प्रतिनिधियों को बयान देते सब इंस्पेक्टर अजीत लूथरा की थी जिसमें उसके साथ बैठा बत्तीसी निकाल के हंसता उसका थानाध्यक्ष रतन सिंह भी दिखाई दे रहा था। दूसरी खबर का शीर्षक था, प्राइवेट बस में वारदात। उस खबर के मुताबिक पिछली रात 11 बजे के करीब डिफेंस कॉलोनी फ्लाईओवर पर डीटीसी के तहत चलने वाली एक प्राइवेट बस ने एक साइकिल सवार को अपनी चपेट में ले लिया था। बस वालों ने उस दुर्घटना के बाद बस को भगाकर ले जाने की कोशिश की थी, लेकिन उस घड़ी वहां मौजूद कुछ लोगों ने, जो कि वारदात के चश्मदीद गवाह थे और जिन्होंने अपने बयान में पुलिस को बताया था कि वो हादसा सरासर बस ड्राइवर की लापरवाही से हुआ था, बस को वहां से भागने नहीं दिया था। बस के ड्राइवर और कंडक्टर ने हजार हजार माफियां मांगते हुए कहा था कि साइकिल सवार गंभीर रूप से घायल नहीं था और वो उसे बस में डालकर नजदीकी अस्पताल में ले जाने को तैयार थे। फिर ड्राइवर और कंडक्टर ने स्वयं घायल साइकिल सवार को और उसकी साइकिल को बस में लादा था और उसको सफदरजंग अस्पताल की ओर ले चले थे। उस घड़ी बस में कोई सवारी नहीं थी। मौका वारदात से यूं बस निकाल जाने के बाद ड्राइवर और कंडक्टर ने अपनी नीच प्रकृति का असल परिचय दिया था। बस को अस्पताल पर रोकने के स्थान पर वो उसे धौला कुआं ले गए थे और वहां एक सुनसान जगह में घनी झाड़ियों से छुपे एक गड्ढे में उन्होंने बुरी तरह से घायल साइकिल सवारी को बमय उसकी साइकिल फेंक दिया था। साइकिल सवार उस वक्त होश में था, लेकिन अधिक खून बह जाने की वजह से, जो कि तब भी बह रहा था, कुछ बोल पाने की हालत में नहीं था। अपनी उस हैवानी करतूत के बाद बस के ड्राइवर और कंडक्टर बस में सवार होकर वहां से रवाना होने ही वाले थे कि एकाएक एक काली एम्बेसडर कार वहां पहुंची थी जिसने कि बस का रास्ता रोक लिया था। फिर कार में से लंबा ओवरकोट और काला चश्मा पहने एक व्यक्ति निकला था और उसने दोनों पर रिवॉल्वर तानकर उन्हें घायल साइकिल सवार को खड्डे से निकालकर दोबारा बस में सवार कराने पर मजबूर किया था। फिर वो अपनी कार नहीं छोड़कर बस में सवार हुआ था।
और उसके आदेश पर ड्राइवर बस को वापस अस्पताल में लेकर आया था। वहां ओवरकोट वाले ने बस में ड्राइवर और कंडक्टर को अपने सामने खड़ा करके चार फायर करके उन दोनों के दोनों घुटने फोड़ दिए थे। मूर्छित होने से पहले ड्राइवर और कंडक्टर ने और घायल साइकिल सवार ने भी ओवरकोट वाले को ये कहते सुना था कि उसने उनकी जान नहीं ली थी क्योंकि उनकी करतूत का शिकार अभी जिंदा था, लेकिन अगर वो मर गया तो वो फिर लौट के आएगा और दोनों को जहन्नुम रसीद करके जाएगा। घायल साइकिल सवार का कथन है कि फिर उसने ड्राइवर का ड्राइविंग लाइसेंस और कंडक्टर का पहचान पत्र अपने अधिकार में कर लिया था। ऐसा जरूर उसने उन दोनों के पते जानने के लिए किया था ताकि अगर उनकी जान लेने की जरूरत वो महसूस करे तो उनकी तलाश करने में उसे दिक्कत न हो। फिर उसने करीब ही मौजूद एक पब्लिक टेलीफोन बूथ से अस्पताल में फोन करके बस में मौजूद घायल व्यक्तियों की खबर की थी। तमाम घटनाक्रम के मूक गवाह घायल साइकिल सवार का कहना है कि वो ओवरकोट वाला तब तक वहीं बस से थोड़ा परे ठिठका खड़ा रहा था जब तक कि उसने अपनी आंखों से घायलों को भीतर अस्पताल में ले जाए जाते नहीं देख लिया था। घायल साइकिल सवार अब खतरे से बाहर है, लेकिन जैसी निर्ममता से उसे धौला कुआं के करीब खड्डे में फेंक दिया गया था, वैसे भीषण ठंड के वर्तमान मौसम में वहां उसकी मौत निश्चित थी। ड्राइवर और कंडक्टर भी खतरे से बाहर हैं, लेकिन उनका उपचार करने वाले डॉक्टर का कहना है कि अब वो बाकी की जिंदगी चल फिर नहीं सकते थे। उनकी हैवानियत की सजा के तौर पर ओवरकोट वाला उन्हें पूरी जिंदगी के लिए अपाहिज बना गया था। पुलिस ने ड्राइवर और कंडक्टर दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और उनकी बस अपने कब्जे में ले ली है। कहना न होगा कि सारी वारदात उसी खबरदार शहरी का कारनामा था जो कि पहले भी शहर में ऐसी कई वारदात कर चुका है। अलबत्ता इस बार उसकी कार्यप्रणाली में ये अंतर पाया गया है कि ये पहला मौका है जबकि उसने अपने किसी शिकार को जिंदा छोड़ दिया है। तीसरी खबर का शीर्षक था, संदिग्ध तस्कर लेखराज मूंदड़ा हिरासत में। खबर के मुताबिक लेखराज मूंदड़ा को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जासूसों ने तब गिरफ्तार किया था जबकि वो पिछली रात एम्बेसडर होटल से बाहर निकल रहा था। जासूसों को उसके पास से भारी मात्रा में मादक पदार्थों की बरामदगी की अपेक्षा थी, लेकिन उनकी उम्मीदें पूरी नहीं हुई थी। फिलहाल प्रेस को ये नहीं बताया गया था कि उनके पास से कुछ बरामद ही नहीं हुआ था या बरामदगी अपेक्षित मात्रा में नहीं थी। एनसीबी के एक प्रवक्ता का कहना था कि इस संदर्भ में अभी पूछताछ जारी थी।
खबर के साथ एनसीबी और स्थानीय पुलिस के अधिकारियों से घिरे मुंदड़ा की तस्वीर भी छपी थी। चौथी खबर पिज्जा पार्लर के मालिक की हत्या शीर्षक छपी थी, जिसमें विस्तृत वर्णन था कि कैसे पहाड़गंज के एक पिज्जा पार्लर में उसके चार्ली ब्राउन नाम के मालिक को दिनदहाड़े शूट कर दिया गया था। पांचवी खबर का शीर्षक था पुलिसकर्मी की दिनदहाड़े हत्या और वो सहजपाल के कत्ल से संबंधित थी। सहजपाल क्योंकि पुलिस का आदमी था, इसलिए पुलिस द्वारा बहुत जोर शोर से दावा किया गया था कि 48 घंटे के भीतर भीतर उसका हत्यारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। टेलीफोन की घंटी ने लूथरा को सोते से जगाया। उसने घड़ी पर निगाह डाली तो पाया कि अभी सिर्फ साढ़े छह बजे थे। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगाया और भुनभुनाया सा बोला, हल्लो, रावत बोल रहा हूँ साहब। आवाज आई। हाँ बोलो, क्या खबर है? कॉल की हमला बीवी वापस नर्सिंग होम पहुंच गई है। तत्काल लूथरा के मिजाज में तब्दीली आई। उसने दो तीन बार आंखें मिचमिचाई और फिर अपेक्षाकृत सतर्क स्वर में बोला, कैसे, क्या हुआ? सुबह सवेरे उसकी लेडी डॉक्टर अपनी कार पर गोल मार्केट पहुंची। उसके वहां पहुंचने के दस मिनट बाद ही एम्बुलेंस पहुंच गई। इस बार स्ट्रेचर पर थी वो हमला औरत। हालत बहुत ही बद हो गई मालूम होती थी उसकी। फूला हुआ पेट यूं उठ गिर रहा था जैसे वहीं स्ट्रेचर पर ही बच्चा जन्म देगी। मुंह पर ऑक्सीजन का मास्क चढ़ा हुआ था। ऑक्सीजन भी? हाँ, उसी से तो मुझे लगा कि मामला कुछ ज्यादा ही नाजुक था। कौल बेचारा भी बहुत ही बदहवास था। लगातार बीवी का हाथ थपथपाकर उसे तसल्ली दे रहा था, जबकि उसकी अपनी हालत ये बताती थी कि उसे खुद तसल्ली की जरूरत थी। मैंने पहले ही कहा था कि पहली प्रेगनेंसी में औरत की तबीयत का कुछ पता नहीं लगता। घड़ी में बिगड़ जाती है, घड़ी में सुधर जाती है। सुधरी तो कल भी नहीं लग रही थी उसकी तबीयत। ऐसी हालत में बाज औरतें अस्पताल से बहुत खौफ खाती हैं। कल तबीयत जरा सुधरते ही वो ही जिद करने लगी होगी घर चलने की। मुमकिन है। बहरहाल हमें क्या लेना देना है उसकी तबीयत से, सुधरे या बिगड़े, अलबत्ता मर न जाए पट्टी। मर गई तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। क्या गड़बड़ हो जाएगी साहब?
कुछ नहीं। लूथरा तत्काल संभला, तू नहीं समझेगा। तो अब वो वापस नर्सिंग होम में है? हाँ। कोल? यही है। वो कहीं हो, तुम लोगों ने वहां से नहीं टलना जहां की उसकी बीवी है। वो तो है ही। कोई खास बात हो तो फौरन खबर करना। ठीक है। लूथरा ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और जोर की अंगड़ाई ली। तभी उसकी बीवी माधुरी बेडरूम की चौखट पर प्रकट। अपने लिए चाय बना रही हूँ। वो बोली, जाग गए हो तो तुम्हारी भी बनाऊं? जाग गया हूँ, लूथरा बोला, बना ले मेरी भी, लेकिन पहले अखबार लाके दे। माधुरी ने अखबार लाके दिया। इसमें मेरी फोटो छपी है, देखो। लूथरा एकाएक बोला। नहीं। माधुरी किचन से बोली, अभी आके देखती हूँ, चाय बना लूं। लूथरा अखबार पढ़ने लगा। लेखराज मूंदड़ा की गिरफ्तारी की खबर पढ़कर वो चौंका। मूंदड़ा की गिरफ्तारी की खबर ने उसे उतना न चौंकाया जितना इस बात ने चौंकाया कि उसे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जासूसों ने गिरफ्तार किया था। वो कुछ क्षण सोचता रहा, फिर उसने अखबार परे फेंककर फोन अपनी तरफ घसीटा। उन दिनों उसके अपने बैच का एक सब इंस्पेक्टर एनसीबी में कार्यरत था, उसका अच्छा खासा दोस्त था। उसने उसके घर पर फोन लगाया। हल्लो। आवाज आई, मेहरा हेयर। लूथरा बोल रहा हूँ। लूथरा माउथपीस में बोला, जाग गए? हाँ। कब का? अखबार पढ़ा? हाँ। मूंदड़ा की गिरफ्तारी की खबर पढ़ी? पढ़ी। वो तो छोटा मोटा नारकोटिक स्मगलर था, पहले कभी गिरफ्तार भी नहीं हुआ। हमारे थाने में उसका केस था। छोटी मछली थी वो जो कि इत्तफाक से हमसे फंस नहीं थी। वो एकाएक इतना बड़ा मगरमच्छ कैसे बन गया कि तुम्हारे महकमे की उसमें दिलचस्पी हो गई? पता नहीं कैसे बन गया, लेकिन एक बात पक्की है, जैसे उसे गिरफ्तार किया गया है वैसे कोई बड़ा मगरमच्छ ही गिरफ्तार किया जाता है। कैसे गिरफ्तार किया गया है? हमारे ब्यूरो चीफ दुबे साहब ने खुद जाके उसे गिरफ्तार किया। अरे!
रेडिंग पार्टी में मैं भी था, लेकिन जो कुछ किया खुद दुबे साहब ने किया। आगे उससे जो पूछताछ होनी है, वो भी दुबे साहब खुद करेंगे। अभी करेंगे कि नहीं? कुछ की है, कुछ अभी और करेंगे। क्या मालूम हुआ? पता नहीं। कुछ मालूम हुआ भी है? ये भी पता नहीं। कमाल है, वाकई कमाल है। मुंदरा के मामले में दुबे साहब किसी को, किसी को भी अपने कॉन्फिडेंस में नहीं ले रहे। कोई माल पानी पकड़ा गया उसके पास? पता नहीं। क्या बात है यार, पता नहीं के अलावा तेरे पास कोई जवाब नहीं। अब मैं तेरे से झूठ बोलूं? अच्छी बात है, शुक्रिया। उसने रिसीवर रख दिया। तभी माधुरी चाय ले आई। Asterisk asterisk asterisk. कुशवाहा का ध्यानाकर्षित करने वाली खबर दो संदिग्ध उग्रवादी गिरफ्तार शीर्षक थी। खबर के साथ छपी तमाम सूरतों को उसने तत्काल पहचाना। वो बेहद गंभीर हो उठा। तो पिछली शाम सब इंस्पेक्टर लूथरा नाहक ही उस काली एम्बेसडर कार के बारे में सवाल करता नहीं आया था। कट्टू और फौजी के अधिकार में थी। ये एक गंभीर मामला थी कि उस पुलिसिए ने उनके दो आदमियों को एक फर्जी मुठभेड़ में मार गिराया था और अब उन्हें उग्रवादी साबित करने की कोशिश की जा रही थी। ऐसा पुलिसिया उनकी तरफ कैसे हो सकता था? कैसे उससे लाल साहब के लिए सोहल को खत्म कर देने की उम्मीद की जा सकती थी? उस बाबत अपने बॉस से तुरंत बात करना उसे अत्यावश्यक लगने लगा। Asterisk asterisk asterisk. विमल को बतलाने की जरूरत नहीं थी कि उस रोज के अखबार में मुखपृष्ठ पर छपी कौन सी खबर शिवनारायण पिपलोनिया का कारनामा थी। प्राइवेट बस में वारदात शीर्षक खबर पुकार पुकार कर अपनी कहानी खुद कह रही थी। जाहिर था कि विमल से पीछा छुड़ाने की जुगत लगा चुकाने के बाद उसने अपना अभियान जारी रखा था। उसने अखबार एक ओर फेंक दिया और अपना पाइप सुलगा लिया। उस घड़ी वो मानसिंह रोड पर मौजूद होटल ताजमहल की सातवीं मंजिल पर स्थित एक कमरे में मौजूद था। उसके कमरे के ऐन सामने वाले कमरे में फाइव स्टार होटल के माहौल के मुताबिक निहायत संभ्रांत और सजीले बने अली मोहम्मद और वली मोहम्मद मौजूद थे। महाजन नर्सिंग होम से विमल सीधा वहां पहुंचा था जहां कि उसने टेलीफोन करके बड़ौदा के पेस्टन जी नौशरवान जी घड़ीवाला के नाम एक ही फ्लोर पर आमने सामने दो कमरे बुक कराए हुए थे।
दस बजे होटल के ही काफी हाउस में उसकी झामनानी मुलाकात होने वाली थी। दस बजने में पाँच मिनट पर शेरवानी, चूड़ीदार पायजामा और काले फुंदने वाली लाल टोपी में लब मुबारक अली ने विमल के कमरे में कदम रखा तो उसकी सजधज देखते ही बनती थी। वाह मियाँ! विमल प्रशंसात्मक स्वर में बोला, तेरा जलाल तो झेला नहीं जा रहा। तू तो कोई बड़ा नवाब या वजीर लग रहा है, मुबारक अली। दुर्दांत हत्यारा, खतरनाक मवाली मुबारक अली बच्चों की तरह शर्माया। बाप वो बोला, वो क्या है कि अपन तो तू जो बोला वो ही किया। तू बोला इधर हम वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में लकदक वाली जगह में लकदक वाली पोशाक में आना मांगता है, तो अपन ये जोड़ा मुहैया किया और हज्जाम पास जाके हुलिया भी सुधरवाया। लेकिन जुबान न सुधारी, तेरी लकदक की तो तेरी जुबान ही पोल खोल देगी। वो भी काबू में करेगा। तेरे सामने क्या वांदा है, फिसलती है तो फिसलने दे, चल ऐसे ही सही। एक बात बोलूं बाप? बोल। मेरे को आज मालूम हुआ कि जिंदगी बड़े लोगों की ही है। अपन साले की नौटंकी वाला नकली औकात का भी अपन को इधर ऐसा रोब देखने को मिला जैसा कभी, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, सपने में नहीं देखा। साला हर कोई अपन को सलाम मारा, जिधर जिससे निगाह मिल गई गोली की तरह सलाम। एक तो इतनी चिकनी मेम साहब ऐसा मुस्करा के अपन को सलाम मारा कि मुबारक अली के चेहरे पर एक बड़ी रंगीन मुस्कराहट आई। अब क्या बोलूं बाप जी, तो चाहा था कि उसे बगल में दबाऊं और यहाँ से भाग खड़ा हूँ। विमल ने जोर का अट्टहास किया। मुबारक अली शर्माया। उसने बड़े अनुराग से अपनी तुर्की टोपी ठीक की और सिर झुकाकर शेरवानी के एक काज में लगा लाल सुर्ख गुलाब का फूल सूंघा। इंतजाम करे तेरे लिए वैसी मेम साहब का, विमल उपहासपूर्ण स्वर में बोला। अगले जन्म में। मुबारक अली बोला, ऊपर पहुंचेगा तो खुदाबंद करीम को अपन ये ही बोलेगा कि बड़े बाप अगली बार जब इस फानी दुनिया में भेजे तो जिंदगी भले ही छोटी देना, लेकिन औकात बड़ी बनाना। विमल फिर हंसा। अब बोल। मुबारक अली तत्काल गंभीर हुआ, पहले झामनानी की सुनेगा या पिलोनिया की?
विमल, जिसके जेहन में प्राइवेट बस में वारदात वाली खबर अभी भी बज रही थी, तत्काल बोला, पिपलोनिया की। उसी की सुन। बाप, उसकी निगरानी में तो कोई वादा नहीं था, पर मेरा एक पढ़ा लिखा जावाला बोला कि निगरानी की खबर तेरे तक कैसे पहुंचेगा? क्या मतलब? बाप, सोच, एक आदमी पिपलोनिया के पीछे लगेला है। वो तेरे को किसी तरह फोन लगा के बताता है कि पिपलोनिया फर्ज कर कनाट प्लेस में है और उधर अपना कोई कारनामा करने का मन बनाता मालूम होता है। आप, क्या गारंटी है कि होएगा वो आठ दस मील किसी भी बाज नहीं निकल गया होएगा? ये तो है प्रॉब्लम। क्या बोला बाप? मेरा मतलब है ये मुश्किल, ये दुश्वारी तो है। हल तो इसका ये है कि खुद मैं पिपलोनिया की निगाहबीनी में लगूं। तू कैसे करेगा? ये तो अक्खी दिहाड़ी खोटी करने वाला काम है। तेरे को इतना टेम किधर से लगेगा? सब काम छोड़ के ये काम करना मांगता है तो। नहीं नहीं, सब क्या, मैं तो एक भी काम नहीं छोड़ सकता। और तो और, यूं तो मुझे झामनानी से मुलाकात का ही ख्याल छोड़ना पड़ेगा। ऐसा कैसे होएगा बाप? मियाँ, तू मुस्करा रहा है, तेरी मुस्कराहट छुप नहीं रही। मेरी दुश्वारी पर खुश होता तो तू हो नहीं सकता। अरे नहीं बाप, मुबारक अली हड़बड़ाकर बोला, ऐसा कैसे होएगा? तो फिर क्या बात है? बाप, वो क्या है कि अपन तेरी इस वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में पलामलम का हल ढूंढेला है। अच्छा, एन विलायती हल। अपना जात भाई समझाया क्या? इलेक इलेक टरा टरा नीक हल है बाप। इलेक्ट्रॉनिक? वही। बल्ले। मुबारक अली के पास और इलेक्ट्रॉनिक हल। मेरा जात भाई मेरे को दो पुर्जे दिखाया। एक पुर्जा मुबारक अली ने जेब से टीवी के रिमोट कंट्रोल जैसा एक उपकरण निकालकर विमल को सौंपा। ये है कि इलेक इलेक बिजली वाला इशारा पकड़ता है। रिसीवर। विमल बोला। ऐसा ही एक दूसरा पुर्जा था जो इसके पकड़ने के वास्ते बिजली वाला इशारा छोड़ता है। ट्रांसमीटर।
मेरा जात भाई कुछ बलीप बलीप करके बोला, ब्लीपर। एक ही बात है। ट्रांसमीटर ब्लीप ब्लीप का सिग्नल छोड़ता है, जो कि रिसीवर पकड़ता है। बीस मील तक। अभी तो इस पर कोई सिग्नल नहीं आ रहा, क्योंकि पिपलोनिया के पीछे लगा मेरा आदमी अपना पुर्जा तभी चालू करेगा जब पिपलोनिया अपनी फिएट छोड़ के अपनी एम्बेसडर में सवार होएगा। बाप, तेरे को मालूम कि वो जो कुछ भी करेगा अपनी एम्बेसडर में सवार होकर अपना हुलिया बदलने ने बात करेगा। उससे पहले वो किधर जाए, तेरे को क्या वांदा है। मुबारक अली विमल प्रशंसात्मक स्वर में बोला, तूने तो कमाल कर दिया। अपन क्या करेला है बाप? जो किया अपना जात भाई किया। ऐसा दानिशमंद जात भाई होना भी तो कमाल है। वो तो है। मुबारक अली एक क्षण ठिठका और फिर खोला, बाप, इस पुर्जे पर जिसे तू वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में? रिसीवर। हाँ। रिसीवर बोला, इस पर इशारे के साथ साथ ये भी दर्ज होएगा कि इशारा किधर से आया, यानी कि पिपलोनिया की गाड़ी किस डिरे डिरेक्शन में है। ये ये पुर्जा ये भी बताएगा। ये डायल ट्रांसमिट हो रहे सिग्नल की डायरेक्शन बता देगा। बरोबर बोला बाप। बढ़िया इंतजाम किया मुबारक अली। तू राजी? बहुत शुक्रिया। तेरे राजी होने पर अपन भी थैंक यू बोलता है। विमल हंसा। अब झामनानी की सुन। मुबारक अली बोला, सुन रहा हूँ। वो इधर पहुंचा है। नीचू। अकेला वो कहते हैं अंग्रेजी में कहवे वाले रेस्टोरेंट में, काफी हाउस में, वहीं अकेला बैठेला है वहां। आया भी अकेला था? हाँ, साथ सिर्फ एक ड्राइवर था जो बाहर एक बड़ी वाली विलायती गाड़ी में बैठेला है। पन क्या कुछ लोग उसका पीछू लगेला है। चार आदमी हैं। एक दोरंगी एम्बेसडर में बैठेले हैं। एक जना झामनानी के, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, काफी हाउस में भी पहुंचेला था पन झामनानी को भीतर अकेला बैठा देखकर बाहर आ गया था और अब काफी हाउस के दरवाजे पर इस बाजू से उस बाजू, उस बाजू से इस बाजू फिरेला है। मतलब क्या हुआ इसका? मतलब साफ है बाप। झामनानी की निगरानी के लिए वो लोग उसी के पीछू लगेला है।
जरूर गुरबख्शलाल के आदमी होंगे। विमल तनिक चिंतित भाव से बोला, जो इस उम्मीद में झामनानी की निगाहबीनी कर रहे होंगे कि देरसवेर मेरी उससे मुलाकात होगी। कल सुबह कुशवाहा ने जब अपने घर से मेरी झामनानी से बात करवाई थी तो उसने मुझे झामनानी को ऐसा इशारा देते सुना था। अच्छी तरकीब सोची उन्होंने मेरे तक पहुंचने की। मियाँ, इन लोगों से पीछा छुड़ाना होगा। मुबारक अली खामोश रहा। मैंने गलती की कि जिस होटल को अब मैंने अपना अस्थायी बसेरा बनाया है, उसी में मैंने झामनानी से मुलाकात मुकर्रर की। मियाँ, उन लोगों को मालूम नहीं होना चाहिए कि झामनानी यहाँ मेरे से मिलते आया है या मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ। ऐसा तो हरगिज नहीं होना चाहिए। लेकिन होगा कैसे? तू बोल बाप। दोनों सिर से सिर जोड़कर मंत्रणा करने लगे। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। लूथरा ने थाने में कदम रखा ही था कि उसे थानाध्यक्ष रतन सिंह का बुलाया आ गया। वो तत्काल रतन सिंह के कमरे में पहुंचा। रतन सिंह को उसने बहुत गंभीर मुद्रा में पाया। लूथरा के अभिवादन के जवाब में उसने केवल एक क्षण को उसकी तरफ निगाह उठाई और फिर नीचे मेज की ओर देखने लगा। आपने बुलाया, सर? लूथरा तनिक सशंक स्वर में बोला। हाँ। रतन सिंह पूर्ववत उसके निगाहें चुराता हुआ बोला, बैठो। लूथरा उसके सामने एक कुर्सी पर बैठा गया। लूथरा। रतन सिंह गंभीरता से बोला, तुम्हारे लिए बुरी खबर है। बुरी खबर? लूथरा सपकाया। हाँ। क्या तुम्हें सस्पेंड किया जा रहा है? जी, एसी पीफ का हुक्म है। लेकिन क्यों? ऐसा ही नियम है, तुम्हें मालूम ही होगा। महकमे के किसी आदमी पर कोई गंभीर आरोप हो तो उसकी इंक्वायरी उसे सस्पेंड करके की जाती है, ताकि अपने रुतबे का बेजा इस्तेमाल करके वो इंक्वायरी ऑफिसर्स को अपने हक में फैसला देने के लिए न बरगला सके। मेरे पर क्या गंभीर आरोप है? कहीं आप अभी भी उस वाहियात और बुनियाद बात को गांठ तो नहीं बांधे बैठे कि मैंने सहजपाल का कत्ल किया है या करवाया है? मैं नहीं, मरने वाले की बीवी इस बात को गांठ बांधे बैठी है। उसकी अब भी ये ही रट है कि तुम्ही ने उसके खाविंद का कत्ल करवाया है। मैंने तुम्हें कल ही कहा था कि अगर उसने अपनी रट न छोड़ी तो मुझे तुम्हारे खिलाफ केस दर्ज करना पड़ेगा।
केस दर्ज कर भी चुके आप? हाँ। ये तो बहुत ज्यादती की आपने मेरे साथ। भाई, ऊपर से हुक्म था। अब मैं एफसीपी से बाहर तो नहीं जा सकता ना। आप किसी से बाहर जाएं या न जाएं, आप मेरे साथ ज्यादती करें या नाइंसाफी, लेकिन ये हकीकत फिर भी अपनी जगह कायम है और रहेगी कि मेरा सहजपाल के कल से कुछ लेना देना नहीं। भाई, मुझे अफसोस है तो इस बात का लूथरा ने अपने उच्चाधिकारी की बात काटी कि कल आप ही ने मुझे राय दी कि मैं साबित करके दिखाऊं कि सहजपाल के कत्ल के लिए कोई और जिम्मेदार है, और आज जब मैं गुड न्यूज लेकर थाने पहुंचा कि मैंने सहजपाल के कातिल का पता लगा लिया है, तो आपने उस बाबत मेरे मुंह भी खोल पाने से पहले मेरे सिर पर सस्पेंशन का हथौड़ा जड़ दिया। बतौर मेरे आला अफसर ये इंसाफ किया आपने मेरे साथ? तुमने रतन सिंह हैरानी से बोला, सहजपाल के कातिल का पता लगा लिया है? जी हाँ। कौन है वो? उसका नाम लतीफ अहमद है और वो गुरबख्शलाल का आदमी है। लट्टू? लट्टू के नाम से भी जाना जाता है जो? जी हाँ। लट्टू ने सहजपाल का कत्ल किया था? जी हाँ। सहजपाल दृढ़ स्वर में बोला। लट्टू को पहचानते हो? जी नहीं, लेकिन बच नहीं सकता वो मेरे से। जब मैं उसे गिरफ्तार करूंगा तो पहचान के ही गिरफ्तार करूंगा। अब नहीं कर पाओगे। क्यों? रतन सिंह ने एक गहरी सांस ली और फिर बड़े असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, Luthra, you are in a graver trouble than you can imagine yourself in. जी मेरे भाई, लतीफ अहमद उर्फ लट वो आदमी था जिसे कल शाम तुमने जमुना वेलोड्रोम के करीब संदिग्ध उग्रवादी कहकर मार गिराया था। लूथरा जैसे आसमान से गिरा, वो हक्का बक्का सा रतन सिंह का मुंह देखने लगा। और वहीं जो दूसरा आदमी स्टेनगन की गोलियों से मरा था, उसका नाम पूरन सिंह उर्फ फौजी है। फौजी? लूथरा बोला तो उसके मुंह से केवल फुसफुसाहट निकल पाई। नाम जाना पहचाना मालूम होता है?
लूथरा का सिर केवल सहमति में हिला। कौन था वो? गुरबख्शलाल का आदमी। सहजपाल के कत्ल के वक्त वो भी लट्टू के साथ था। लूथरा ने देखा रतन सिंह यूँ गर्दन हिला रहा था जैसे कोई डॉक्टर किसी लाइलाज मरीज को देखकर हिलाता है। उसका दिल बैठने लगा। अब क्या हुआ? वो बदहवास सा बोला। लूथरा रतन सिंह बेहद गंभीर स्वर में बोला, तुम्हारे कल के बहादुरी के कारनामे पर सवालिया निशान तो पहले ही लग चुका है, और अब जो कुछ तुम मुझे बता रहे हो, उनकी बिना पर कोई बड़ी बात नहीं कि तुम गिरफ्तार भी कर लिए जाओ। जी। लट्टू की सूरत में कल रात तुमने एक उग्रवादी नहीं मारा, एक कातिल की जुबान बंद करने के लिए उसका कत्ल किया। क्या? लूथरा भौचक्का सा बोला, क्या कह रहे हैं आप? तुम्हारे साथ, अपने थाने के एक अधिकारी के साथ, अपने एक माथत के साथ कल की वाहवाही में शरीक होने की एवज में अब मैं भी गेहूँ के साथ घुन की तरह पिसूँगा। एक फर्जी मुठभेड़ की पुष्टि करने की जरूर मुझे भी सजा मिलेगी। मेरी थानेदारी तो समझ लो की गई, आगे सिर्फ लाइन हाजिर होने का ही हुक्म हो तो समझूँगा कि सस्ता छूटा। सर, आप क्या कह रहे हैं? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। खुद मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। बैठे बिठाए खामखा पंगा गले पड़ गया। लेकिन सर, तभी एक हवलदार वहाँ पहुँचा। साहब, वो रतन सिंह से बोला, आपको बड़े साहब बुला रहे हैं। रतन सिंह ने सहमति में सिर हिलाया और तत्काल उठ खड़ा हुआ। एसीपी साहब आ गए हैं। वो लूथरा से बोला, मैं उनसे मिलके आता हूँ, तुम यहीं बैठना। लूथरा ने सहमति में सिर हिलाया। रतन सिंह वहाँ से चला गया। अपने किसी भारी अनिष्ट की आशंका से कांपता लूथरा पीछे चुपचाप बैठा रहा। पाँच मिनट बाद पहले वाला हवलदार वहाँ पहुँचा और उसने को बताया कि उसे बड़े साहब तलब कर रहे थे। लूथरा मनमन के पाव रखता लूथरा वहाँ से बाहर निकला और एफसीपी के कमरे में पहुँचा। एसीपी और थानाध्यक्ष दोनों निहायत गंभीर मुद्राएँ बनाए वहाँ बैठे थे। लूथरा ने एफसीपी को सैल्यूट मारा। एसीपी ने गर्दन को हौले से नवाकर सैल्यूट का जवाब दिया। किसी ने उसे बैठने को न कहा। कितने साल से सब इंस्पेक्टर हो? फिर एसीपी ने सख्ती से सवाल किया। जी, तीन साल से, लूथरा बोला।
जानते हो न कि दिल्ली शहर में सैकड़ों की तादाद में जिप्सी वैन मौजूद है? कहीं से किधर भी दो फरलांग चलो तो जिप्सी वैन दिखाई दे जाती है। जी। फिर भी उन कथित उग्रवादियों के पीछे अकेले ही लग लिए? रास्ते में कहीं किसी जिप्सी वैन को अपने शुबा की खबर करने की कोशिश नहीं की? अपने इरादों से आगाह करने की कोशिश नहीं की? लूथरा के मुँह से बोल न फूटा। कर्जन रोड से यमुना वेलोड्रोम तक पहुँचने के लिए जो रूट पकड़ा तुम बताते हो, उस पर कम से कम पाँच जगह जिप्सी वैन का नाका है। मंडी हाउस के राउंड अबाउट पर तो एक की जगह दो जिप्सी वैन मौजूद होती है। आगे तिलक ब्रिज और आईटीओ के चौराहों पर आधी आधी दर्जन सिपाही एक वक्त में तैनात होते हैं। फिर आगे तुम एन पुलिस हेडक्वार्टर के नीचे से गुजरे। तुम कहीं भी पुलिस को हासिल की खबर कर सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। वजह बोलो। सर, ममेरा ध्यान उस वक्त मुकम्मल तौर से केटरिंग वैन का पीछा करने में लगा हुआ था। फिर इत्तफाक ऐसा हुआ कि मुझे हर जगह ट्रैफिक लाइट हरी मिली इसलिए। तुम दो मुख्तलिफ बातें कह रहे हो। एक सांस में तुम कह रहे हो कि पीछा करने में पूरी तवज्जो लगी होने की वजह तुम्हें पुलिस को आगाह करने का ख्याल नहीं आया, दूसरी सांस में कह रहे हो कि ऐसा करने का तुम्हें मौका साहिल नहीं हुआ। दोनों बातें नहीं हो सकती। कोई एक बात बोलो। मुझे ख्याल नहीं आया था। पीछा करते वक्त मालूम था कि वो लोग हथियारबंद थे। नो, सर। जबकि तुम कहते हो कि उन्हें कोई बड़ी वारदात करने की तैयारी में लगे उग्रवादी समझकर तुम उनके पीछे लगे थे। सब इंस्पेक्टर लूथरा, बड़ी वारदात निहत्थे होती है। लूथरा को जवाब न सूझा। जवाब दो। इस बार एसीपी बोला तो उसके स्वर में कोड़े जैसी फटकार थी। न नो। नो, सर। बड़ी क्या, निहत्थे तो कोई छोटी वारदात भी नहीं होती। राइट? Yes, sir. फिर भी तुम अकेले उनके पीछे लग लिए। ये बहादुरी है या बेवकूफ़ी? सर लूथरा हिम्मत करके बोला, उस वक्त मुझे इतनी बातों का ख्याल नहीं आया था। मैं मानता हूँ कि आना चाहिए था, लेकिन उस घड़ी में हालात की रौ ऐसा बह गया था कि नहीं आया। उन लोगों के पास स्टेनगन थी। उस तन्हा, अंधेरी जगह में वो बड़ी आसानी से तुम्हें मार गिरा सकते थे।
जी हाँ, लेकिन मेरी खुशकिस्मती थी जो मैं बच गया, वरना उनकी जगह तुम मरे पड़े होते। Yes sir. अब तुम्हें मालूम हो गया कि वो उग्रवादी नहीं थे? Yes sir. S H O साहब ने बताया। उनमें से एक जना लतीफ अहमद उर्फ लट्टू था जिसे कि तुम सहजपाल का कातिल बताते हो? Yes sir. जिसे कि तुमने उग्रवादी बताकर इसलिए मार डाला क्योंकि वो तुम्हारा ये राज फाश कर सकता था। ए एस आई सहजपाल का कत्ल करने के लिए उसे तुमने कहा था। सर। लूथरा भौचक्का सा बोला। Sub inspector Luthra, you are a disgrace to police force. You are no better than a common criminal. You are no better than the persons you have shot. Sir Luthra आतंकित स्वर में चिल्लाया, ये झूठ है। Don't yell, nobody is deaf here. Sir, ये झूठ है, ये बिल्कुल झूठ है। तो फिर सच क्या है? सच ये है कि लतीफ अहमद सहजपाल का कातिल था। कैसे जानते हो? मेरे पास एक चश्मदीद गवाह है। कौन है वो? मेरा उससे वादा है कि मैं उसका नाम किसी पर जाहिर नहीं करूंगा। मैं ऐसा करूंगा तो वो अपने बयान से मुकर जाएगा। So this is your story sir. तुम किसी भी आदमी का नाम बतौर चश्मदीद गवाह ले दोगे और जब वो ऐसा कोई बयान दिया होने से इनकार करेगा तो कह दोगे कि वो अपने बयान से इसलिए मुकर रहा था क्योंकि तुमने उसका नाम गुप्त रखने का वादा नहीं निभाया था। सर, ये बात नहीं है। ऐसा आदमी कोई है ही नहीं। लतीफ अहमद उर्फ लट सहजपाल का कातिल है। ये तुम किसी चश्मदीद गवाह की वजह से नहीं, इस वजह से जानते हो क्योंकि तुमने सी पीफ ने खंजर की तरह एक उंगली सहजपाल की ओर भोंकी। तुमने उसे सहजपाल के कत्ल के लिए तैयार किया था। सर, मैं उस चश्मदीद गवाह को आपके सामने पेश कर सकता हूँ जिसके बारे में कि तुम अभी अपनी जुबानी कहकर हटे हो कि वो अपने बयान से मुकर जाएगा। शायद शायद न मुकरे, यानी कि डंडे के जोर से उसे अपना मनमाफिक बयान देने के लिए मजबूर करोगे। और नो सर, नेवर सर, वो तो ऐसा आदमी कोई है ही नहीं। तुम्हें ऐसी कोई छूट दी गई तो तुम किसी को भी पकड़कर यहाँ ले आओगे और उससे कहलवा दोगे कि उसने लट को सहजपाल का कत्ल करते देखा था। ऐसी गरीब मार की इजाजत तुम्हें नहीं दी जा सकती। सर, वो आदमी। Shut up. सर, आप मेरा विश्वास कीजिए। तुम्हारा विश्वास करें या हालात का विश्वास करें जो पुकार पुकार कर हकीकत बयान कर रहे हैं। मेरा विश्वास कीजिए सर, सहजपाल के कत्ल से मेरा कुछ लेना देना नहीं। उसका कत्ल लतीफ़ अहमद उर्फ लट्टू किया है और मैं अभी दस मिनट पहले तक ये नहीं जानता था कि कल शाम जिन दो आदमियों को मैंने उग्रवादी समझा था उनमें से एक लतीफ़ अहमद था। ये बात मुझे अभी दस मिनट पहले एस एफ एच ओ साहब के बताए ही मालूम हुई है। इसलिए ये कहना मेरे ऊपर जुल्म ढाना है कि मैंने जानते बूझते लतीफ़ अहमद का कत्ल किया। सर, मैं सिर्फ लतीफ़ अहमद के नाम से वाकिफ था, उसकी सूरत मैं नहीं पहचानता था। That's what you say. But this is God's truth, sir, nonsense. Sir, कत्ल का कोई उद्देश्य भी तो होता है। मुझे क्या जरूरत पड़ी थी सहजपाल का कत्ल करने की? वही जरूरत पड़ी थी जो तुम्हें सहजपाल के घर उससे मारकुटाई करने के लिए ले गई थी। वो जुदा मसला था। वो जुदा मसला था जो कि मारकुटाई के साथ खत्म हो गया था। एसीपी ने अपलक लूथरा की ओर देखा। पहले से विचलित लूथरा और विचलित हो गया। उसने बेचैनी से पहलू बदला और अपने सूखे होठों पर जुबान फेरी। साफ जाहिर हो रहा था कि एसीपी के पास अभी एक और भी तोप का गोला था जो कि अभी उसके सिर पर फटना बाकी था। कत्ल का उद्देश्य मालूम पड़ जाएगा, सब इंस्पेक्टर लूथरा। फिर एसीपी बड़े सर्द स्वर में बोला, अभी हमें दो चीजों का इंतजार है। द दो चीजों का? लूथरा हकलाया। एसीपी ने जानबूझकर अपना वाक्य अधूरा छोड़ दिया और बड़े नाटकीय भाव से लूथरा को घूरा। और? लूथरा डरते दिल से बोला, और सर? और नारकोटिक स्मगलर लेखराज मुंदड़ा के बयान का। मुंदड़ा के बयान का? लूथरा फुसफुसाया। जिसके पीछे से तुम्हें हटाकर सहजपाल को लगाया गया था। तो तो क्या हुआ?
तो क्या हुआ, ये हमें मुंदरा के बयान से मालूम होगा, लेकिन तुम्हें तो पहले ही मालूम होगा। No sir. Sub inspector Luthra, I am putting you under suspension with immediate effect. तुम अभी इसी क्षण अपना चार्ज एस एच ओ साहब को दे दो। Now get along. Sir. Ratan Singh, take him away. पिटासा मुंह लेकर लूथरा रतन सिंह के साथ वहां से बाहर निकल गया। Asterisk asterisk asterisk. Mubarak Ali hotel की मार्की में यूं खड़ा था जैसे कोई बड़ा आदमी अपने ड्राइवर द्वारा अपनी कार वहां लाई जाने की प्रतीक्षा कर रहा हो। उसकी निगाह उड़ती सी ड्राइववे की बाई ढलान पर पड़ी जिसके निचले सिरे पर वो दोरंगी एम्बेसडर खड़ी थी जिसमें वो तीन आदमी मौजूद थे जिनका चौथा साथी भीतर काफी हाउस के दरवाजे पर टहल रहा था। एक एयर कंडीशन्ड मिनी बस थोड़ी देर पहले मार्की में आकर रुकी थी जिसमें से कुछ विदेशी निकलकर होटल के भीतर चले गए थे। मिनी बस के ड्राइवर ने खाली बस को थोड़ा बैक करके ड्राइववे में एक और खड़ा कर दिया था और स्वयं बस से निकलकर परली दाई तरफ की ढलान पर चलता हुआ उधर के दरवाजे से बाहर निकल गया था। अब मुबारक अली को वो उधर की सड़क पर एक पनवाड़ी के खोखे के सामने खड़ा पान चबाता दिखाई दे रहा था। विमल अली वली के साथ मार्की में प्रकट हुआ। मुबारक अली ने इशारे से दाई ढलान पर खड़ी एक लेफ्ट हैंड ड्राइव शेवरलेट की ओर संकेत किया जिसका ड्राइवर की ओर का दरवाजा खुला था और जिसमें ड्राइविंग सीट के पीछे अधलेटा सा बैठा एक वर्दीधारी शोफर मौजूद था। विमल अली वली के साथ शेवरलेट के करीब पहुंचा। वहां विमल और वली कार के खुले दरवाजे के आगे यूं खड़े हुए कि उनके और दरवाजे के बीच सड़क आया। अली उन दोनों की ओट में आ गया। तीन आदमियों को यूं अपने करीब पहुंचता पाकर शोफर सकपकाया और उसने सीधा होने का उपक्रम किया, लेकिन इससे पहले वो कुछ समझ पाता, अली ने रिवाल्वर निकालकर उसके माथे से सटा दी और कहरभरे स्वर में फुसफुसाया, खबरदार, आवाज न निकले। फिर वो ड्राइवर को भीतर धकेलकर स्वयं स्टेयरिंग के पीछे पहुंच गया। विमल और वली पीछे सवार हो गए। तत्काल शेवरलेट वहां से रवाना हो गई।
मुबारक अली ने अनुमोदन में सिर हिलाया। उसने फिर एक उड़ती निगाह दोरंगी एम्बेसडर की दिशा में डाली और फिर लापरवाही से टहलता हुआ मिनी बस के करीब पहुँचा। उसने एक बार सतर्क निगाह दाएँ बाएँ दौड़ाई और फिर बका दरवाज़ा खोलकर उसकी ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। उसने पाया कि ड्राइवर बस की चाबी इग्निशन में नहीं छोड़ गया था, लेकिन उसे पूरा यकीन था कि वो चाबी के बिना भी अपनी योजना को अंजाम दे सकता था। उसने रियर व्यू मिरर में से पीछे दूर खड़ी दोरंगी एम्बेसडर को देखा और मन ही मन ड्राइववे पर बस के उस कोण का हिसाब लगाया जिस पर कि वो बस को पहुंचाना चाहता था। तभी बाई ढलान से ऊपर चढ़ती शेवरलेट वापस लौटी और मार्की में ठिठके बिना उसे पार करके दाई ढलान पर मार्की के करीब ही रुक गई।